हरे कृष्ण। तो हमारे श्रीमद् भगवद गीता की चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। अब नौवे अध्याय से पढ़ रहे हैं। <clears throat> इस अध्याय में श्लोक संख्या दस तक चर्चा कल पूरी कर चुके हैं। तो इस अध्याय में पहले तीन श्लोकों में भगवान श्री कृष्ण के बारे में जो ज्ञान है, उस ज्ञान की पात्रता, उस ज्ञान को प्राप्त करने की पात्रता एवं अपात्रता, इन दो चीजों की बात हुई एक से तीन श्लोकों में। और फिर कल के सत्र में हमने चार से दस श्लोकों की चर्चा की, जिसमें भगवान श्री कृष्ण का भौतिक जगत से जो संबंध है, तो वो संबंध कैसे अचिंत्य है। मत्स्थानि सर्वभूतानि न च मत्स्थानि सर्वभूतानि, सारे जीव मुझ में स्थित है, और फिर भगवान कहते मुझ में स्थित है भी नहीं, स्थित भी है और स्थित है भी नहीं। तो इसको हमने कल विस्तार से चर्चा की कि इन शब्दों में क्या अभिप्रेत है भगवान को, आ, किस वजह से उस प्रकार से कहते हैं। और फिर इसके पश्चात अभी आज के सत्र में ग्यारह से लेके उन्नीस श्लोकों में भगवान के विविध प्रकार के उपासक की बात होगी। शुरुआत में भगवान उनको गलत समझने वालों की बात करेंगे दो श्लोकों में। तो आप कह सकते हो कि भगवान के भगवान को गलत समझने वाले, मतलब जो उपासना करते हैं वो तो एक हो गए, हाँ, और गलत धारणा वाले जो है वो, तो इस प्रकार से तो ये दोनों की चर्चा हुई है ग्यारह से उन्नीस श्लोकों में। तो उसमें शुरुआत में भगवान के बारे में जो गलत धारणा करते हैं उनकी बात होगी, तो उनकी चर्चा करते हैं। अवजानन्ति मां मूढ़ा मानुषीं तनुमाश्रितं परं भावमजानन्तो मम भूत महेश्वरम। ठीक है, हाँ, जय श्री राधा माता जी। अनुवाद पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम।
दंडवत प्रणाम।
जब मैं मनुष्य रूप में अवतरित होता हूँ तो मूर्ख मेरा उपवास करते हैं, वे मुझ परमेश्वर के दिव्य स्वभाव को नहीं जानते। हरे कृष्ण।
ठीक है, हरे कृष्णा। तो दो श्लोकों में भगवान के बारे में जो गलत धारणा होती है उसके कारण वो भगवान की उपासना जो नहीं करते उनकी बात हो रही है।
अवजानन्ति माम मूढ़ा मूढ़ा माम अवजानन्ति, मूर्ख लोग जो है वो मेरा उपहास करते हैं। अवजानन्ति, मुझे गलत समझ बैठते हैं या उपहास करते हैं। क्यों ऐसा होता है? मानुषीम तनुमाश्रितम, क्योंकि वो समझते हैं कि मैंने मनुष्य रूप जो है वो धारण किया है, मतलब जैसे मैं साधारण मनुष्य हूँ। जब वो मेरे कार्यकलाप देखते हैं इस जगत में, जो कि भगवान अवतार के रूप में जब उनका आविर्भाव होता है, तो उनको देख के मूर्ख लोग जो है वो भगवान को गलत समझ बैठते, सोचते हैं कि अरे ये तो एक असामान्य पुरुष है, कुछ विशेष पुण्य से श्री कृष्ण ये जो है इतने शक्तिशाली है। तो असामान्य पुरुष भी नहीं है ना भगवान, तो सामान्य या फिर असामान्य दोनों नहीं है भगवान। भगवान तो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान। He is not ordinary और extraordinary, he is supreme personality. तो ये लोग जो है ऐसे सोचते हैं कि अरे ये तो मनुष्य के जैसा है, या ऐसे सोचते थे जैसे दुर्योधन आदि कि ये बहुत बड़ा योगी है, ये इसने पिछले जन्म में बहुत योग आदि के बल पे बहुत सारी सिद्धियाँ प्राप्त कर ली है, इसलिए ये बहुत शक्तिशाली, तो ये जादूगर है, योगी है बड़ा, इसके कारण ये इस प्रकार से हर बार विजय पा लेता है। तो ऐसे दुर्योधन आदि को लगता था। हाँ, वो उनको पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के रूप में थोड़ी ना देख रहे, हाँ, दुर्योधन आदि मंडली। तो ऐसी बात है। तो ऐसा क्यों है, क्यों उनको साधारण पुरुष समझते हुए? परम भावम अजानंतो, क्योंकि वो भगवान के परभाव को, मतलब भगवान के वास्तविक स्थिति को, कि वो जो एक मनुष्य की तरह लीला दिख रही है उसके परे वे एक अलौकिक पूर्ण पुरुषोत्तम सच्चिदानंद भगवान है, उसको नहीं जानते, अजानंत। भगवान के बारे में, भगवान की स्थिति के बारे में वास्तविक ज्ञान नहीं। मम भूत महेश्वरम, तो भगवान कैसे समस्त जीवों के परम स्वामी है, इस चीज को वो नहीं जानते हैं, इसलिए फिर भगवान का उपहास करते हैं, अवजानंती, आप भगवान का उपहास करते हैं, भगवान को गलत समझ बैठते हैं। देखो, कोई जानता नहीं है तो प्रॉब्लम नहीं, हाँ, अजानंती बराबर है, जानता नहीं है अजानंती, लेकिन अवजानंती प्रॉब्लम है। जानता नहीं है तो ठीक है, ज्ञान दोगे तो फिर वो जान जाएगा, लेकिन जो अवजानंती वो जरा परेशानी, वो परेशानी है बड़ी। क्यों? क्योंकि वो क्या है, गलत धारणा लेके बैठा है, है क्या नहीं? किसी को ज्ञान नहीं है तो आप उसको ज्ञान दे दो और उससे वो, वो, अ, ठीक हो जाएगा। लेकिन आप सोचो किसी में अगर गलत धारणा है तो उस धारणा को निकालते निकालते बहुत समय और बहुत प्रयास लगता है। क्यों? क्योंकि उसका दिमाग खराब है, तो उसको पहले साफ करना पड़ता है बहुत अच्छे से। तो जब आप उसको ठीक करना चाहोगे तो वो अपनी समझ बताएगा, फिर, हाँ, वितंडा करेगा, हाँ, बहुत कुछ। तो वो सब अवजानंती वाले ये लक्षण है। देखो, जिसको पता नहीं है वो तो ठीक है, पता नहीं है तो फिर वो सुनेगा। तो यही कारण था कि प्रभुपाद भी पाश्चात्य जगत में गए तो वहाँ पे फटाफट भक्ति जो है वो स्वीकार की उनके छात्रों ने, क्योंकि वो इस प्रकार से थे जैसे कोई आ, स्लेट होता है, हाँ, जिस पे लिखते हैं, है कि नहीं? तो वो स्लेट अगर पूरा कोरा है, पूरा उस पे कुछ लिखा नहीं है, तो बहुत फिर आप अच्छे से कुछ लिख सकते हो। लेकिन उस पर पहले से बहुत कुछ लिखा है तो कुछ और लिखने के लिए जगह ही नहीं है कुछ स्लेट पर, तो फिर पहले तो सब पोंछना पड़ता है, फिर उसके ऊपर कुछ अच्छा, आ, चीज लिख सकते हैं, अच्छी चीज, अच्छे शब्द लिख सकते हैं। तो ये बात है। तो ये अवजानंती लोगों की ये परेशानी है कि वे पहले से कुछ गलत धारणा लेके बैठे हैं भगवान के प्रति। अरे ये तो साधारण मनुष्य है या असाधारण मनुष्य है, या तो ये तो छलिया है, ये तो योगेश्वर है सिर्फ, हाँ, योगेश्वर बस बहुत बड़ा योगी है, हाँ। तो ऐसे ये अलग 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 धारणाएँ लेके बैठे, ये वास्तविक जानते नहीं कि ये तो लीला पुरुषोत्तम पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण है, जो समस्त, अ, ब्रह्मांडों के और जीवों के स्वामी हैं। तो ये बात जो है यहाँ पर, अ, भगवान समझा रहे इन लोगों के बारे में। तो देखिए प्रभुपाद क्या कहते हैं, पिछले श्लोकों में जिन अद्भुत कार्यकलापों का वर्णन हुआ है वे भौतिक शरीर द्वारा संपन्न नहीं हो सकते। हाँ, पिछले श्लोकों में जो चार से दस में वर्णन आया है ना, भगवान के भौतिक जगत के साथ अचिंत्य संबंध का, वो क्या कोई साधारण मनुष्य कर सकता है क्या? हाँ, वो तो कोई मतलब भगवान जो सच्चिदानंद रूप में है वही कर सकते हैं ना। हाँ, जिनमें सारे जीव जो है वो चले जाते हैं प्रलय के वक्त और फिर से वो प्रस्तुत हो जाते हैं। तो मतलब वो जो प्रलय है, जन्म स्थिति प्रलय के परे है, तो वो सच्चिदानंद रूप है। हाँ, देखो जब भौतिक संसार नहीं है तब भी उनका रूप बना हुआ, मतलब वो रूप जो है वो आध्यात्मिक होना चाहिए ना, है क्या नहीं? जब कुछ भौतिक संसार भी नहीं है तब भगवान कहते हैं मैं हूँ, आ, मैं अकेला था हमेशा ही, अहमेव एवासम अग्रे, भगवान कहते हैं कि मैं जो हूँ प्रारंभ से था, हमेशा ही था मैं। समस्त ब्रह्मांड भी जब पूरी तरह से प्राकृतिक प्रलय अवस्था में रहता है तब भी भगवान रहते। तो इसका अर्थ भगवान का शरीर भौतिक नहीं है, क्योंकि भौतिक विश्व ही नहीं है, भौतिक ब्रह्मांड ही नहीं है, लेकिन भगवान है तब। तो इसका अर्थ भगवान का जो रूप है वो भौतिक नहीं है। हाँ, बड़ी तार्किक बात है ना, तर्कशुद्ध बात है। अगर ब्रह्मांड, भौतिक ब्रह्मांड की भी सत्ता नहीं है और भगवान की सत्ता है, तो मतलब भगवान की सत्ता सच्चिदानंद होनी चाहिए। ऐसे यद्यपि वे सामान्य व्यक्ति नहीं है, किंतु मूर्ख लोग उनका उपहास करते हैं और उन्हें मनुष्य मानते हैं। उनका शरीर यहाँ मानुषीम कहा गया है, क्योंकि वे कुरुक्षेत्र के युद्ध में एक राजनीतिज्ञ और अर्जुन के मित्र की भांति सामान्य व्यक्ति बनकर कर्म करते। देखो कुंती महारानी ने भी अपनी प्रार्थनाओं में इस विषय का थोड़ा सा उहापोह किया है। तो वो कहती है कि भगवान की लीला ऐसी है कि वे लगते हैं मानो जैसे किसी मनुष्यों का ही अनुकरण कर रहे हैं, है कि नहीं? देखो भगवान जब माखन चुराते हैं या भगवान अपने दोस्तों के साथ, गोप सखाओं के साथ क्रीड़ा करते हैं, या गोपियों के साथ लीला करते हैं, हाँ, तो ऐसा लगता है जैसे कि ये सामान्य मनुष्य की लीला है। लेकिन समय समय पर भगवान उसी उन्हीं लीलाओं में ये भी दर्शाते हैं कि ये सामान्य मनुष्य के जैसे लीला नहीं है। एक और माखन चुराएँगे लेकिन दूसरी ओर पूतना जैसे राक्षसी का वध करेंगे, आज जब वे केवल छह सात दिन के थे तब, या फिर गोवर्धन पर्वत को उठाते हैं, या फिर करोड़ों करोड़ों रूपों में विस्तारित होते हैं। तो भले ही उनकी लीला मानुषी लगे, लेकिन समय समय पर यह भी दिखा देते हैं भगवान की कैसे ये लीला मनुष्य के लिए असंभव है। तो इसलिए अर्ध कुकुट न्याय से केवल ऐसा नहीं देखना चाहिए कि अरे ये तो क्या है, ये मनुष्य जैसे लीला है। लेकिन भगवान की वो लीलाएँ भी देखनी चाहिए कि जहाँ पे कोई मनुष्य उनकी बराबरी नहीं कर सकता, कोई देवता भी उनकी बराबरी नहीं कर सकता, मनुष्य तो छोड़ दीजिए, ये बात है। तो इसलिए वो भले ही दिखती हो मनुष्यों की तरह, लेकिन वो है नहीं मनुष्यों की तरह। लेकिन जो विडंबनम कहा है उन लीलाओं को कुंती महारानी ने, विडंबन, हाँ, तो विडंबन का क्या अर्थ होता है? ऐसा लगता है कि जैसे नकल कर रहे हैं भगवान मनुष्यों की, हाँ, लेकिन एक्चुअली में विडंबन का अर्थ कुंती महारानी कहती है कि वो उपहास कर रहे मनुष्यों का। देखो बड़ी अच्छी चीज बोली है। हाँ। विडंबनम मतलब कोई सोच रहा होगा कि भगवान जो लीला करते हैं उसमें विडंबन शब्द का अर्थ एक होता है नकल। ऐसे लगता है जैसे मनुष्यों की नकल कर रहे हैं। हाँ, जैसे मनुष्य का जो शिशु होता है वो भी you know जैसे माखन आदि चुराता है, वैसे भगवान भी दिखाते हैं। लेकिन वो करते हुए वास्तविक भगवान विडंबन कर रहे हैं। विडंबन मतलब क्या? वो मनुष्यों का उपहास कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा रूप, ऐसी माधुरी भगवान प्रस्तुत करते हैं कि मनुष्य विडंबित हो जाते हैं। भगवान ऐसा सौंदर्य प्रकट करते हैं कि इस जगत का जो मनुष्य है या देवता भी है वो भी भगवान के सामने बंदर के जैसे लगते हैं। ऐसा सौंदर्य भगवान प्रकट करते। तो इसलिए विडंबित करना मतलब उपहास करना, वो इस जगत के मनुष्यों का मानो उपहास कर देते हैं।
इस प्रकार का सौंदर्य, इस प्रकार का शौर्य प्रकट करते हैं। हाँ, श्री रामचंद्र या श्री कृष्ण इस प्रकार की लीलाओं को प्रस्तुत करते हैं कि जिससे मनुष्य जो है वो वास्तविक देखा जाए तो विडंबित हो जाते हैं एकदम। तो ये बात है। तो इसलिए उसको मानुषिम देखने के लिए ऐसा लगे मानुषिम है कुछ पहलू, लेकिन उन लीलाओं का समग्र अगर आप अध्ययन करोगे तो फिर समझोगे कि ये लीला मानुषी नहीं है वास्तविक, ये लीला तो अति मानुषी है। इट इज सुपर ह्यूमन. कृतवान किल कर्माणि सह रामेन केशवः अतिमर्त्यानि भगवान गूढ़ कपट मानुष। सूत गोस्वामी ने भी प्रथम अध्याय में ये कही है चीजें कि भगवान की लीलाएं कैसे अतिमर्त्यानि, मर्त्य नहीं है वो, मानुष नहीं है, अति मानुष है, अतिमर्त्य है, मनुष्यों के परे है वो जो लीलाएं हैं ऐसे। लेकिन अगर कोई बस अर्धकुकुट न्याय से कुछ ऐसी बस लीलाओं लीलाओं को देख के अगर वो कहना चाहते कि अरे ये तो साधारण मनुष्य है, तो वो उसका अज्ञान है वास्तविक। परम भावम अजानंतो, ये बात है। तो प्रभुपाद जी कहते हैं कि कई कई बार तो तथाकथित विद्वान और भगवत गीता के टीकाकार को भी ये ज्ञान नहीं होता और वो मनुष्य को या श्री कृष्ण को सामान्य पुरुष कह के उनका उपहास करते हैं। ऐसे तो भले ही वो विद्वान बहुत ज्ञान रखता हो संस्कृत का या फिर अन्य अन्य शास्त्रों को पढ़ा भी हो, लेकिन अगर उसको श्री कृष्ण को सामान्य पुरुष कह रहा है वो, तो फिर गीता की अधिकृतता क्या है वास्तविक देखा जाए। गीता की सारी अधिकृतता जो है वो चली जाएगी अगर कोई कृष्ण को सामान्य मनुष्य कहता है तो, है क्या नहीं? तो ये एक्चुअली बहुत बड़ी मूर्खता है। आप बहुत बड़े बड़े विद्वान भी श्री कृष्ण को वास्तविक समझ नहीं पाते हैं। वे या तो उनको साधारण मनुष्य मानते हैं, राजनीतिज्ञ मानते हैं, या तो फिर उनको असामान्य पुरुष योगी मानते हैं, जो कि गलत है। श्री कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह ईश्वर परमः कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह, वो तो परमेश्वर है, परम सत्य है, सत्यम परम धीमहि।
तो इस प्रकार की जिसकी समझ है श्री कृष्ण के प्रति, वे सही जानते हैं, वो भगवान को सही समझे, नहीं तो फिर वो गलत गलत समझेंगे। ऐसे तो देखो इसमें अवजानंती जो है ना, वो सारे ही लोग जो श्री कृष्ण को साधारण पुरुष मानते हैं या राजनीतिज्ञ या फिर जैसे मायावादी भी हो, वो तो शास्त्र के वेत्ता भी होते हैं कई बार, लेकिन वो भी गलत समझ लेते हैं। तो सारी ही कैटेगरी ये अवजानंती में आ जाएगी। और जो श्री कृष्ण के बारे में कुछ भी गलत एक वहमी धारण किए है वो, जैसे मायावादी भी समझते कि ये ब्रह्म जो है, आ, वो ब्रह्म से आया हुआ, ब्रह्म का रूप है ये श्री कृष्ण जो है। तो सब मानते हैं कि जो निर्विशेष ब्रह्म है, निराकार है, वो कुछ समय के लिए पुरुष रूप में आया और फिर वो पुरुष रूप में आके फिर से वापस उस निराकार ब्रह्म में लीन हो गया, ऐसे वो सोचते हैं। तो निर्विशेष ब्रह्म को वो स्रोत मानते हैं और श्री कृष्ण को वो स्रोत से आया हुआ एक एक रूप जो है वो मानते हैं, जो कि रूप शाश्वत नहीं है, कुछ समय के लिए आके वो रूप बस चला गया। तो ये ये बात भी गलत है, हाँ, ऐसा भी नहीं है, वास्तविक उल्टा है। निर्विशेष ब्रह्मा ज्योति जिसे कहते हैं वो वास्तविक भगवान से निकल रही है, हम भगवान निर्विशेष ब्रह्म से नहीं निकल रहे। गीता में भी भगवान ने कहा है, ब्रह्मनो ही प्रतिष्ठा है, मैं जो हूं वो ब्रह्म की प्रतिष्ठा यानी ब्रह्म का आधार हूं, ब्रह्म का आधार मैं हूं, ऐसे नहीं कह रहे कि मेरा आधार ब्रह्म है करके। तो आगे आएगा ये श्लोक, ब्रह्मनो ही प्रतिष्ठा, चौदहवें अध्याय में। तो इस प्रकार से ये सब गलत अंडरस्टैंडिंग वाले, गलत धारणा वाले लोग जो है ना, इनको भगवान कह रहे अवजानंती, अब वो नहीं समझते हैं मेरे बारे में ऐसे। तो इसलिए सगुणवादी या निर्गुणवादी, इनको इनको भगवान के मनुष्य रूप में जब भगवान प्रकट होते हैं तो काफी इस, इसको लेके मतभेद होते हैं उन। लेकिन हमें प्रभुपाद जी कहते हैं प्रामाणिक ग्रंथों का अनुशीलन करना चाहिए, फिर हम श्री कृष्ण को समझ पाएंगे। हाँ। कई बार तो लोगों को देखो गीता को समझना भी नहीं रहता, उनको गीता का आधार लेके अपनी ही कुछ फिलॉसफी बोलनी रहती है। हाँ। आपने देखा होगा ऐसे कई लोग हैं, अब गीता का आधार लेके अपनी ही फिलॉसफी बोलते। हाँ। जैसे कई बार गीता, गीता फॉर इंजीनियर्स, जब मैं पढ़ रहा था इंजीनियरिंग में, आज से बीस साल पहले, तो मैंने देखा कि गीता फॉर इंजीनियर्स ऐसे एक गीता के ऊपर किताब थी। इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स करके एक मेरे कॉलेज के बाजू में ही पूना में बिल्डिंग थी, तो उसमें एक ग्रंथों का मेला लगा हुआ था, तो उसमें मैं चला गया। तो गीता देखा तो मैं थोड़ा सा आकर्षित हुआ, तो देखा तो गीता क्या था, गीता फॉर इंजीनियर्स। <laughs> और उसमें उसने गीता फॉर इंजीनियर्स में बस कि भाई गीता को लेके हमने कैसे टेक्नोलॉजी वगैरह को बढ़ाना चाहिए, ये ऐसी बातें लिखी थी, फालतू बातें थी पूरी, कुछ काम की नहीं ऐसे। तो ऐसे बहुत सारे बुक्स है, Gita for doctors, Gita for engineers, Gita for housewives, ऐसे भी एक किताब है। हाँ, अलग अलग अलग। इसलिए प्रभुपाद जी कहते थे कि गीता को लेके लोगों ने गीता को अपना बलि का बकरा बना दिया, बकरी, हाँ, बलि की बकरी बना दिया गीता को। मतलब क्या, जो भी कहना है तुमको तो तुम गीता का आधार लेके गीता नाम देने का सिर्फ, बाकी अपने बकवास जो है करने का, पूरा अपनी बकवास जो है वो करते रहते हैं लोग। तो फिर वो क्योंकि उस पे गीता नाम है, हाँ, जैसे माय गीता करके और एक किताब है, हाँ, पूरा बकवास है उसमें कुछ, मतलब मूर्ख व्यक्ति है एक्चुअली वो जिसने लिखा है, उसको कुछ शास्त्र का ज्ञान नहीं है, हाँ, बिल्कुल भी एक नंबर का शास्त्र का विपर्यास करता है। हाँ, लेकिन वो जहाँ तहां दिखेगी एयरपोर्ट पे, बड़ी प्रसिद्ध किताब है माय गीता। हाँ, वास्तविक। अरे प्रभुपाद जी कहते थे तुमको किताब लिखनी है तो तुम अलग से किताब लिखो ना, तुम गीता क्यों कह रहे हो? क्योंकि गीता कहते हैं लोग ताकि लोग जो है आकर्षित हो जाती है, गीता का नाम देख के लोग ले लेते हैं, और अंदर देखा तो सारा इस व्यक्ति का, इसका अपना जो भी कहना है बकवास लिखी हुई है, तो ये तो बेकार है ना। तो प्रभुपाद जी कहते थे ये तो श्री कृष्ण की गीता को लेके उसको बलि का बकरा बनाने जैसा है। आप अपनी किताब लिखो, भगवान की किताब लेके, भगवान के उपदेश को लेके आप अपनी चीजें क्यों घुसेड़ रहे हो अंदर? तो ऐसे बहुत सारे लोग दिखेंगे आपको। तो कभी भी इन लोगों का पढ़ना नहीं चाहिए, बिल्कुल भी, क्योंकि ये लोग सब ना, इनको किसी को शास्त्र से पढ़ना नहीं है, परंपरा से समझना नहीं है, बस इनको अपने मन से, और इसको बेस्ट सेलर भी बनेंगे वो लोग, हाँ, लोग पढ़ेंगे भी, हाँ, उससे कोई कुछ आ, किसी का जीवन जो है बदलने वाला नहीं है। अपनी अपनी धारणा लेके लोग चलेंगे बस, बेस्ट सेलर बनते रहते हैं ये लोग। आ, देखो जब आप प्रामाणिक रूप से कोई चीज प्रेजेंट करते हो ना, तो उसमें नावीन्य नहीं है ऐसा लगता है लोगों को, इसके कारण लोग जो भी ऐसी चीजें लिखी जाती है नावीन्य पूर्वक तथाकथित माई गीता आदि, ये सब पढ़ते रहते हैं। हाँ, लेकिन वास्तविक जो परंपरा का ज्ञान है, शास्त्र का ज्ञान है, जो एकदम अधिकृत प्रामाणिक शैली में लिखा है, वो वो चीजें एक्चुअली में वास्तविक प्रसिद्ध होनी चाहिए। उस उसको आ, हम कह सकते हैं कि ज्यादा प्रसिद्धि मिलनी चाहिए। लेकिन वही बात है कि कलयुग में लोगों की बुद्धि उल्टी काम करती है ना। तो आप रामायण का प्रामाणिक संस्करण लाओ, उसको कोई पढ़ेगा नहीं। कुछ उल्टा पुल्टा लेके आओ, हाँ, रामायण की जगह रावणायन, हाँ, रावण जो है उसका कुछ बताओ, या फिर बताओ कि कैसे रावण जो है महान था, कैसे रावण जो है वो भी बहुत विशेष था। हाँ, बस उसको पढ़ना चाहेंगे सब। हाँ, ऐसे तो ये भी उल्टी खोपड़ी हो गई है सबकी। हाँ, सबकी बुद्धि उल्टी हो गई। मैं एक बार हाल ही में यात्रा कर रहा था तो एक लड़का पढ़ रहा था ऐसे ही किताब। हाँ, तो पूरा उल्टा था उसमें दिया हुआ। तो फिर मैंने थोड़ा बात किया उससे अच्छा खासा एक घंटा, और उसको समझा रहा था कि देखो, तुमको पढ़ना है तो तुम वास्तविक प्रामाणिक संस्करण से पढ़ो ना। तुम बाकी कोई भी चीज पढ़नी है, जैसे तुमको फिजिक्स पढ़ना है या फिर तुमको मैथ्स पढ़ना है, केमिस्ट्री, तो तुम ऑथेंटिक किताबें देखते हो ना, प्रामाणिक किताब कौन सी है देखते हो जाके, किसको भी पढ़ोगे क्या? देखते हो ना किसने टाटा मैग्रॉ हिल का पब्लिकेशन है, या फिर वट एवर धनपत राय, या फिर ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज के पब्लिकेशन है, इसको पढ़ोगे ना तुम। तो ये ये लोगों को क्या पढ़ रहे हो जब बात आती है रामायण आदि की? तुम ऑथेंटिक जो लोग है, यहाँ तक कि गीता प्रेस आदि भी, हाँ, वो भी उसकी भी किताब पढ़ ले तो बहुत अच्छा है, क्योंकि वो तो प्रामाणिकता से दे तो रहा है जो शास्त्र है वैसे। हाँ, भले उसमें केवल अनुवाद हो, उसमें ज्यादा समझाया नहीं जाता कई बार, लेकिन एटलीस्ट वो अनुवाद आदि सब जो है वो उसको प्रामाणिक रूप से दिया है एकदम। लेकिन ये क्या है, जैसे कोई रामायण समझो रावण के पहलू से, हाँ, तो उसमें क्या क्या विचित्र कथाएँ थी कि कैसे रावण जो है वो क्या उसको बोले अभी, हाँ, बहुत सारी विचित्र कथाएँ थी उसमें जिसका कोई प्रमाण नहीं है, कहीं पे दिया नहीं। तो इस प्रकार से एक्चुअली ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम कलयुग में यही है कि लोग प्रामाणिक एडिशन से, ग्रंथों से पढ़ते नहीं और कितनी बात करना चाहते हैं, है कि नहीं? आपने देखा होगा पूरा पूरा इंटरनेट भरा हुआ है लोगों से बोलने वाले। आ, हर कोई उठ के बस यूट्यूब चैनल खोल रहा है, उसको कुछ पता है नहीं पता है कुछ मायने नहीं रखता, बस बात करनी है। एक्चुअली इतना वाचो वेगम इतना हो गया है ना लोगों का, थोड़ा कुछ सीखा नहीं तो उसको भी बोलना है वो। हाँ, ये भी चीज है ना कि देखो एक चीज को अच्छे से सीखने के बाद उसको बोलना चाहिए हम, लेकिन इतना वेग हो गया ना सबका बोलने का कि वो रह नहीं सकता, थोड़ा सा कुछ आ गया तो भी वो बोल के ऐसे दिखाना चाहता है कि बड़ा विद्वान है गीता का, भागवत का या फिर शास्त्रों का। हाँ, ऐसी बात है। तो ये ये बात है एक्चुअली, अच्छा सीखना चाहिए पहले से, हाँ, फिर अच्छे से सीखने के बाद बोलना चाहिए। हाँ, बट ठीक है, हम लोग ज्यादा इसमें कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि वही हो गया है, कलयुग है और सोशल मीडिया का तो ऐसा एक्सप्लोजन हो गया कि हर कोई बोलना चाहता है। अब भले उसको कुछ नहीं आता, हाँ, कुछ नहीं जानता, लेकिन वो बोलना चाहता है। हाँ, बस दिखाना चाहता है कि मुझे मुझे भी, मैं भी देखो हाँ, कितना ज्ञानी हूँ। हाँ, वास्तविक। तो इसलिए बहुत इस इस पूरे ही एक्सप्लोजन में, हाँ, विस्फोट में थोड़ा सा ध्यान से सुनिए, जानिए, गलत धारणाओं को किसी गलत स्रोत से सुन के ऐसे मत ये कीजिए। हाँ, देखिए कि बोलने वाले व्यक्ति की क्या, किस प्रकार की पात्रता है, क्या शैली है, हाँ, क्या वो अधिकृत ग्रंथों से बोल रहे हैं कि बस ऐसे ही बोल रहे हैं मन से, आप मेरे से सुनो। हाँ, लोगों ने शास्त्र जो है उसको रिप्लेस कर दिया एक्चुअली। यहाँ तक कि तथाकथित संतों की भी बात, हाँ, देखो संत ने तो शास्त्र उद्धृत करके बोलना चाहिए ना, जहाँ वो शास्त्र को हटा के बोल रहे हैं मुझसे सुनो, मैं मैं हूँ, तो वो तो कितना बेकार हो गया वो। वो तो मतलब आपने रूप गोस्वामी, जीव गोस्वामी, विश्वनाथ चक्रवर्ती इनको हटा के मैं बस मेरा सुनो। क्या करता है वो व्यक्ति, दिन भर इस आदमी का सुनता रहता है बस, और वो कुछ बता भी नहीं रहा कि भाई कहाँ से बोल रहा है तो जो है नहीं। हाँ, तो हम लोगों की शैली में कैसा हो जाएगा, प्रभुपाद जी बताते हैं या जीव गोस्वामी बताते हैं, इसको बोलने की जगह हम लोग उस व्यक्ति को कोट करेंगे जो जिससे सुन रहे हैं, सिर्फ वो बोलता है, वो बोलता है, वो बोलता है।
ऐसे नहीं होना चाहिए। हाँ। आप मूल पूर्ववर्ती आचार्यों को, प्रभुपाद को, भगवान के शब्दों को, व्यासदेव जी को, इनको उद्धृत कीजिए। हाँ। उस प्रकार से शास्त्र बोला जाता है। हाँ, ऐसे। तो इसलिए थोड़ा सा गंभीरता से अब प्रभुपाद कई जगह पे इस चीज को लिखते हैं कि प्रामाणिक ग्रंथों का अनुशीलन जरूरी है। हाँ। जहां वो हट गया ना, फिर बाकी आप यू नो बाढ़ आ जाएगी पूरी बकवास करने वाले लोगों की, इतनी बाढ़ की मतलब क्या बोले। हाँ, सब बैठे हैं एक से एक, हाँ, जो जो कुछ नहीं जानते, बस बोलते रहते बोलते रहते बोलते रहते, इस प्रकार से। तो फिर इससे गलत वहमियां, गलत धारणाएं जो है वो बढ़ती रहती है। हाँ, तो दैट इज अवजानंती, अवजानंती पूरी तरह से। तो ऐसे लोगों को फिर भगवान कहते हैं कि इनका खास करके क्या आ, इनके इनका गंतव्य होता है, उसको अगले श्लोकों में भगवान ने कहा है। देखिए, मोघाशा मोघ कर्मानो मोघ ज्ञाना विचेतसः राक्षसीम आसुरीम चैव प्रकृतिम मोहिनीम श्रिताः। वामन प्रपन्न प्रभु।
हरे कृष्ण प्रभु।
हरे कृष्ण।
जो लोग इस प्रकार मोहग्रस्त होते हैं वे आसुरी तथा नास्तिक विचारों के प्रति आकृष्ट रहते हैं। इस मोहग्रस्त अवस्था में उनकी मुक्ति, आशा, उनके सकाम कर्म तथा ज्ञान का अनुशीलन सभी निष्फल हो जाता है।
हम्म तो खास करके <clears throat> ऐसे लोग जो है जो भगवान को ही गलत समझ बैठते हैं, भगवान को भगवान के रूप में नहीं जानते हैं, कोई एक साधारण या असाधारण पुरुष या जस्ट कोई योगी ऐसे करके सोचते हैं, योगी या योगेश्वर करके सोचते हैं, ऐसे लोग जो है सारे। हाँ, तो मोघ आशा, अगर वे कुछ कर्मकांड आदि कर रहे हैं कुछ आशाओं को लेकर, लेकिन भगवान के प्रति ही गलत वहमी है, तो उनकी आशाएं निष्फल हो जाती है, उनको कुछ लाभ नहीं मिलता उसका। मतलब वो अपनी इच्छाओं की पूर्ति नहीं कर पाते। हाँ, वैदिक मार्ग में भी अगर कोई कृष्ण को गलत समझ बैठते हैं तो फिर ऐसे लोगों का यज्ञ या कर्मकांड विफल हो जाता है। देखो, कर्मकांडियों तक या फिर योगियों को आदि सबको ही कृष्ण के बारे में गलत धारणा नहीं होनी चाहिए। भले ही वो कृष्ण की आराधना ना करे, वो ठीक है, नो प्रॉब्लम, लेकिन गलत धारणा नहीं होनी चाहिए। हाँ? तो वो वैदिक कर्मकांड विधि आदि तक में बताया जाता है कि विष्णु जो है वही सर्वश्रेष्ठ है, लेकिन आपको एक कोई भौतिक इच्छा की पूर्ति के लिए इस इस देवता का कुछ अनुष्ठान करना है तो कीजिए, नो प्रॉब्लम, लेकिन ये गलत धारणा नहीं होनी चाहिए कि वो देवता ही श्रेष्ठ है करके, नहीं। उस देवता में श्रद्धा है उसको, वो जानता है कि उस देवता की आराधना करने से ये लाभ मिले, लेकिन विष्णु जो है वो सर्वोत्तम है, वो सर्वोच्च है। इस बात को यहाँ तक कि कर्मकांड विधि में भी बताया जाता है। तो अगर वैसी धारणा नहीं है तो ऐसे लोगों की आशाएँ निष्फल हो जाती है। मोघ कर्माना कर्मानो, उनका कर्म जो है, हाँ, सकाम कर्म आदि, वो वो भी विफल हो जाता है। मोघ ज्ञाना, अगर कोई ज्ञानी है, ज्ञान मार्ग का अवलंबन करता है, लेकिन सोचता है कि कृष्ण एक साधारण व्यक्ति है, जैसे मायावादी, तो आपको क्या लगता है उसके ज्ञान से उसको ब्रह्म की प्राप्ति होगी? बिल्कुल नहीं होगी। मोघ ज्ञाना, तो देखो ऐसी बात है, उनकी आशाएँ निष्फल होती है, उनका कर्मकांड निष्फल होता है, उनका ज्ञान निष्फल होता है। राक्षसीम आसुरीम चैव प्रकृतिम मोहिनीम श्रितम। और भगवान तो कहते हैं कि एक्चुअली में देखा जाए तो ये लोग आसुरी तथा नास्तिक विचारों के धनी, हाँ, ये जो लोग है, क्योंकि राक्षस लोगों का ऐसा स्वभाव होता है, है कि नहीं? हाँ। तो राक्षस असुर लोग जो होते हैं वो कृष्ण के बारे में गलत धारणा होती है, गलत मानते हैं। आप जानते हैं जैसे हिरण्यकशिपु हो, हिरण्याक्ष हो, जो कि असुरों का वहां पर भाव प्रकट कर रहे, तो वो कैसे समझते थे विष्णु को? हाँ, वो सोचते थे कि जैसे विष्णु जो है बहुत छलिया है और विष्णु ने मेरे भाई को मार दिया तो मैं मार दूंगा विष्णु को। हाँ, इस प्रकार के ये जो राक्षस लोगों के भाव होते हैं, तो भले ही कोई राक्षस की तरह दिखे नहीं, हाँ, लेकिन अगर उसकी बुद्धि वैसी है तो वो राक्षसी भाव है। हाँ, जैसे कोई गीता का विद्वान भी हो, लेकिन अगर वो भगवान के प्रति अवजानंती है तो वो एक राक्षसी भाव है, वो आसुरी भाव है। बुद्धि से भगवान को मारना चाहते हैं। They want to kill Krishna intellectually, Krishna को बुद्धि से मार देना चाहते, तो वो भी राक्षसी भाव ही है, एक्चुअली आसुरी भाव ही है। ये बात है।
तो इसलिए आसुरी प्रकृति से आश्रय लेके ये लोग जो है इस प्रकार से विफल हो जाते हैं। तो इसलिए हम लोग देखते हैं कि भले ही भौतिक संसार में अगर कोई व्यक्ति कृष्ण भक्ति में नहीं है, नास्तिकतावादी है, तो भले ही कुछ समय के लिए उसको हम देख सकते हैं कि मैं भी उसके पास बहुत सारा धन भी हो और कुछ जीवन में तथाकथित उन्नति भी कर रहा हो, लेकिन अंतिम पहलू में उस उसका जीवन जो है वो पराभूत ही हो जाता है। अंत में फिर से मृत्यु आदि को प्राप्त करके फिर से भौतिक संसार में उलझ जाता है पूरा जन्म मृत्यु के चक्कर में। हाँ। पराभवस्तावद अबोध जात। हाँ, जो ऋषभदेव है वो कहते हैं कि जब तक कोई आत्मतत्व की जिज्ञासा नहीं करता तब तक पराभव ही है उसके जीवन में। पराभव है, भले ही वो कितना भी धन कमा ले या प्रसिद्धि कमा ले इस जीवन में, लेकिन हम देखते हैं कि मृत्यु के साथ उसका पराभव है, सब कुछ एक्चुअली पराभूत हो जाता है पूरी तरह से। तो ये बात है। प्रभुपाद ने तो बड़ा सुंदर श्लोक कोट किया है एक बृहद विष्णु स्मृति से। देखिए प्रभुपाद कहते हैं, भगवान कृष्ण को सामान्य व्यक्ति मानना घोर अपराध। जो ऐसा करते हैं वे निश्चित रूप से मोहग्रस्त रहते हैं, क्योंकि वे कृष्ण के शाश्वत रूप को नहीं समझ पाते। यो वेति भौतिकम देहम कृष्णस्य परमात्मनः स सर्वस्मात् बहिष्कार्य श्रौत स्मार्त विधानतः मुखम तस्यावलोक्यापि सचेलम स्नानमाचरत। देखो, जो कृष्ण के शरीर को भौतिक मानता है उसे श्रुति तथा स्मृति के समस्त अनुष्ठानों से वंचित कर देना चाहिए। यदि कोई भूल से उसका मुंह देख ले तो उसे तुरंत गंगा स्नान करना चाहिए, जिसे एक्सक्यूज मी, जिसे छूत दूर हो सके। हाँ। देखो क्या बोला जा रहा है, जो यो वेत्ति भौतिकम देहम कृष्णस्य परमात्मन, जो कृष्ण के देह को भौतिक मानता है, स सर्वस्मात् बहिष्कार्य, उसका बहिष्कार कर देना चाहिए। कहां से? श्रौत स्मार्त विधानतः, श्रौत विधि से, स्मार्त विधि से। और गलती से आपने उसको देख लिया, उसका चेहरा, मुखम तस्यावलोक्यापि, उसको देख लिया आपने तो सचेलम स्नानम आचरे, हाँ, हाँ, समस्त वस्त्रों के साथ सीधा स्नान कर देना चाहिए, मतलब गंगा में छलांग लगानी चाहिए। सचैल स्नान, हाँ आप जानते हैं सचैल स्नान कब करता है व्यक्ति? जब कोई मृत्यु, जब मृत देह को देखता है तो सचैल स्नान का विधि होता है, हाँ, पूरे वस्त्रों के साथ स्नान करना होता है। तो वैसे ये व्यक्ति एक मृतदेह के जैसी उसकी तुलना हो रही है, जो कृष्ण के देह को भौतिक देह मानता है उसकी बात हो रही है। तो मतलब कितना शास्त्र आ, कड़े शब्दों में इसका बहिष्कार, हाँ, इसकी भर्त्सना कर रहे हैं। देखो कि ऐसे व्यक्ति को एकदम बहिष्कृत कर देना चाहिए। तो इसका अर्थ क्या है कि हाँ, भले ही हम लोग ऐसे नहीं, आज तो जहां तहां हम घूमेंगे तो ऐसे ही लोग हैं जो कृष्ण के बारे में कुछ भौतिक धारणा है, तो फिर तो हमें तो जहां तहां सचैल स्नान करना पड़ेगा। तो बात यह है, उसका भाव समझिए कि इतना गंभीर है वो, मतलब वो जो चीज है श्री कृष्ण के शरीर को भौतिक मानना, उसको कितना जघन्य समझा गया है, हाँ, वो कितनी गलत चीज है, इस बात को यहाँ पे बताया जा रहा है। ठीक है, तो देखो कोई अज्ञानी है तो वो वो ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है एक्चुअली। अज्ञानी व्यक्ति का कैसे रहता है, उसको आप ज्ञान दे दो तो वो पालन करेगा, लेकिन जो इस प्रकार से गलत समझने वाले अवजानंती, हाँ, अजानंती और अवजानंती, इसमें अंतर है। तो अजानंती वाले ठीक है एक बार, अवजानंती वाले बड़े खतरनाक है, क्योंकि उनकी भयंकर गलत धारणा है श्री कृष्ण। देखो गलत धारणा है और वो उसको नम्रता से समझना चाहते हैं, वो ठीक है, वो अच्छी बात है। लेकिन गलत धारणा है और उसका पुरस्कार कर रहे, उसको प्रचार कर रहे, उसको लेके अहंकार का अनुभव करते हैं, एक तो गलत धारणा है, उसको लेके अहंकार भी है बहुत सारा, तो वो वो जो है उसके बारे में इस प्रकार से विधान जो है वो किया जा रहा है। अभी इसके विपरीत भगवान बात करेंगे जो कि भगवान की भौतिक प्रकृति की जगह जिन्होंने दैवी प्रकृति का आश्चर्य लिया, हाँ, दैवी प्रकृति भगवान मतलब आध्यात्मिक शक्ति। तो ये जो है भक्तों की बात हो रही है, हाँ, जो कि शुद्ध भक्ति के प्रतिपादक है, उनकी बात हो रही है यहाँ। ठीक है, तो ये जो श्लोक है वो विज्ञान की बात कर रहा है यहाँ पर, भगवान और भगवान के शुद्ध भक्तों की बात कर रहा है। महात्मानस्तु मां पार्थ दैवीं प्रकृतिमाश्रिताः भजन्त्यनन्यमनसो ज्ञात्वा भूतादिमव्ययम्।
हरे कृष्णा मैं पढ़ू प्रभु जी?
हाँ यस माता जी आपने कल पढ़ा नहीं, मैंने पूछा था, आज पढ़िए आप।
मैं मोबाइल में थोड़ा प्रॉब्लम है प्रभु जी।
ठीक है, नो प्रॉब्लम।
हरे कृष्णा। हे पार्थ, मोह मुक्त महात्मा जन दैवी प्रकृति के संरक्षण में रहते हैं। वे पूर्णता भक्ति में निमग्न रहते हैं, क्योंकि वे मुझे आदि तथा अविनाशी भगवान के रूप में जानते हैं। हरे कृष्ण।
ठीक है, धन्यवाद। यस, देखिए, लेकिन इसके ठीक विपरीत, हाँ, महात्मा न, देखो जो महात्मा है वो हे पार्थ, वो क्या करते हैं? दैवीं प्रकृति आश्रिता, वे दैवी प्रकृति का आश्रय ग्रहण करते हैं। हाँ, दैवी प्रकृति, देखो दैवी प्रकृति मतलब आध्यात्मिक प्रकृति, मतलब मतलब श्रीमती राधा रानी या लक्ष्मी जी, हाँ, सीता मैया, इनकी बात हो रही। हाँ, भगवान की जो दैवी प्रकृतियाँ है, हाँ, मतलब जो भगवान की आध्यात्मिक शक्ति है, जैसे हम भगवान श्री कृष्ण के आ, श्री कृष्ण जो है उनके उपासक है, तो श्रीमती राधा रानी, हाँ, तो जो महात्मा लोग होते हैं वे श्रीमती राधा रानी के, लक्ष्मी जी के अनुगत्य में भगवान की सेवा करना चाहते हैं। ये बात बोली जा रही। भजंती अनन्य मनसो ज्ञात्वा भूतादिम अव्ययम, और वो जो भजन करते हैं वो अनन्य भाव से करते हैं, अविचलित मन से। ज्ञात्वा भूतादिम अव्ययम, क्योंकि वे जानते हैं कि भगवान की भक्ति जो है और भगवान स्वयं जो है वो अविनाशी है और इस सृष्टि के उद्गम है। तो कॉन्ट्रास्ट किया जा रहा है दो, पिछले जो थे अवजानंती वाले आसुरी स्वभाव के, वे प्रकृति मोहिनीम श्रिता, वो मोहिनी प्रकृति या भौतिक प्रकृति के आश्रित है, हाँ, और ये जो है वो दैवी प्रकृति के आश्रित, समझ रहे? तो इस प्रकार से विरोधाभास दोनों में किया जा रहा है। और इसलिए फिर जैसे श्रीमती राधा रानी या लक्ष्मी जी या सीता देवी जैसे भक्ति करती है भगवान की, जैसे अनन्य भाव से भक्त है, वैसे ही भक्ति अनन्य मनसो ये महात्मा लोग भी करते हैं हे पार्थ। तो कुछ कुछ भक्तों का कहना है कि देखो यहाँ पे ऐस इस श्लोक में श्रीमती राधा रानी का भी वर्णन है, दैवी प्रकृति शब्दों से, है कि नहीं? कभी कभी लोग पूछते हैं कि अरे भगवान श्री कृष्ण ने, आप राधा रानी का इतना गुणगान करते हो, भगवान ने गीता में कहाँ राधा रानी का नाम लिया, या भागवत में भी कहाँ राधा रानी है? हाँ। तो कुछ आचार्यों का मत है कि ये दैवी प्रकृति ये जो है ना, ये श्रीमती राधा रानी के लिए, हाँ, ये जो है हाँ, यहाँ पर दर्शाता है दैवीं प्रकृति आश्रिता। तो जो भक्ति का संप्रदाय है इस प्रकार से दैवी प्रकृति के भगवान की आध्यात्मिक शक्ति के संरक्षण में है, और उसके उस संप्रदाय के महात्माओं के अनुगत्य में उनके अनुगत बन के हम लोग भक्ति जो है उसको करना चाहते हैं। ऐसे मनमानी भक्ति नहीं चलेगी। भक्ति दैवी प्रकृति के अनुगत्य में रह के करनी चाहिए। हाँ, ऐसे अपने मन से मनमानी ढंग से भक्ति, वो तो उससे किसी का लाभ नहीं होता, उल्टा उससे उत्पात ही हो जाता है, है कि नहीं? श्रुति स्मृति पुराणादि पंचरात्र विधिम विना ऐकांतिकी हरेर भक्ति उत्पातायैव कल्पते। हाँ, जिस भक्ति में श्रुति स्मृति पुराणों का कुछ बोध नहीं है और बस अपने मन से मनमाने ढंग से कुछ सोचा जा रहा है, एकांत की भक्ति, एकांत में रह के भक्ति करेंगे, जिसमें कुछ श्रुति स्मृति पुराणों का बोध नहीं है, ऐसी भक्ति उत्पात करती है सिर्फ और कुछ नहीं। हाँ, ऐसी बात। तो इसको देखना चाहिए। देखो इसलिए हाँ, कभी कभी वृंदावन में भी आपको लगेगा कि भाई सभी लोग भक्त है यहाँ पर, सब राधे राधे बोल रहे, जय श्री राधे बोल रहे, राधे श्याम बोल रहे, लेकिन क्या वो जो मार्ग है उस मार्ग को आ, अधिकृत मार्ग कहा जा सकता है? क्या वे लोग शास्त्रों का अनुगमन करते हैं? उसमें भी खास करके भागवत पुराण का, भागवत आदि ग्रंथों का अध्ययन होता है, उसके अनुसार भक्ति की व्याख्या की जा रही है? ये सब देखना चाहिए। हाँ, बस राधे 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 श्याम बोल के नहीं होता ना। कई बार बहुत सारे आ, जो अपसंप्रदाय होते हैं एक्चुअली उसको अच्छे से समझना चाहिए। हाँ, देखो आजकल सेंटिमेंटल भी बहुत बढ़ गए लोग। हाँ, मैंने एक बात ऑब्जर्व की है हाँ, कि यहाँ तक कि पिछले दो ढाई महीना मैं यूरोप में भी था तो सर्वत्र मैंने देखा लोग काफी सेंटिमेंटल हो गए। हाँ, भक्तों में भी सेंटिमेंटलिज्म बढ़ रहा है बहुत। सेंटिमेंटल समझते ना, भावनिक एकदम, अब भावनिक है वो। अब बस कोई चीज उसमें कुछ बोला जा रहा है और उसमें पीछे म्यूजिक लगा दिया कुछ ऐसा, तो बस आंख में पानी आ रहा है उसको सुन के। अरे लेकिन उस शब्दों का क्या प्रयोजन है, उसका क्या प्रमाण है, उसको किसने बोला, क्या वो सही है, ये सब देखना चाहिए ना। आप बस <laughs> ऐसे कुछ तो म्यूजिक व्यूजिक पीछे है सुन के बस ऐसे सेंटिमेंटल की तरह सुन के लग रहा है हा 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 क्या अच्छा है, और दुनिया भर को फॉरवर्ड कर रहे, इसको फॉरवर्ड, उसको फॉरवर्ड, मुझे फॉरवर्ड कर रहे। हाँ, तो मैंने बोला अरे भाई देखिए गलत कह रहा है ये आदमी पूरा जो भी बोल रहा है, ये तो शास्त्र के विपरीत है। हाँ, नहीं नहीं सुन के बड़ा अच्छा लगा। अरे अच्छा लगा क्या, मूर्ख है वो, मूर्ख आदमी की तरह अच्छा लगेगा वो। हाँ, लेकिन वो वच- विपरीत था पूरा शास्त्र के एक्चुअली, भले ही उसमें म्यूजिक वगैरह सब कुछ डाला था। हमारे जो आचार्य ने सिखाया ना, रूप सनातन आदि ने, उसके विपरीत था एकदम। ऐसा। देखो ऐसा हो गया है ना। तो एजुकेशन जहां निरक्षरता होती है ना, वहां पे फिर किस स्तर तक जाएगा वो, किस स्तर तक नीचे गिरेगा वो, कुछ बता नहीं सकते, क्योंकि निरक्षर है ना, साक्षरता नहीं है। हाँ, निरक्षर व्यक्ति को कैसे कोई भी गुमराह कर देता है ना, कोई भी चीट कर देता है उसको, क्योंकि निरक्षर है बेचारा, अंगूठा छाप बोलते हैं उसको। तो वैसे आध्यात्मिक जगत में हम अंगूठा छाप नहीं रहने चाहिए। हाँ, इस बात को आप सब लोग अच्छे से जान लो और पक्का कर लो इसको। देखो आध्यात्मिक इसमें हम अंगूठा छाप नहीं रहने चाहिए। आप अच्छे से अध्ययन करो, गीता क्या कह रही है, भागवत का कह रहा है, हाँ, भक्ति रसामृत सिंधु में क्या बोला है, षड संदर्भ में क्या बोला है, पूरा जीवन लगने दो पढ़ने के लिए, क्या परेशानी है? हाँ, क्या परेशानी है कि नहीं? वैसे भी जीवन भर छात्र रहना चाहिए, बाहर की दुनिया में भी लोग बोलते हैं, आध्यात्मिक जगत में तो निश्चित, हाँ, परपेचुअल स्टूडेंट्स कहते हैं, हाँ, नित्य छात्र है हम लोग। हम्म। तो लेकिन उससे क्या होता है, हमारी जो भावनिकता है ना, देखो भक्ति में भावनाओं की जरूरत है निश्चित रूप से, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, लेकिन दो अलग है, भावना और भावनिकता, ये अलग अलग है। कृष्ण भावनामृत की जरूरत है, कृष्ण भावनिकता की नहीं जरूरत। भावनिकता से आप गुमराह हो जाओगे। तो सेंटिमेंटल है, ऐसे। तो कोई भी चीज सुनते हैं ना तो देखना चाहिए कि ये ये किसके आधार पे बोला गया है, क्या ये सही है। हाँ? तो अगर आप जानते हो अच्छी बात है, आप पढ़ रहे हो तो आपको तुरंत खुद ही पकड़ लोगे कि ये ये थोड़ा ठीक नहीं लग रहा, क्या बोल रहे। आप समझ नहीं रहे हो, थोड़े से अस्पष्ट हो तो जानकारों को पूछो कि क्या ये सही है, ये ये जो बोल रहे हैं इस प्रकार। तो इसलिए सबसे पहले ना व्यक्ति को साक्षर होना पड़ता है, नहीं तो आप दुनिया में किसी को आप क्या बोलते हैं मूल्यांकन ही नहीं कर पाओगे। हाँ? देखो जैसे कोई अंगूठा छाप है, उसमें क्या औकात है कि वो किसी का मूल्यांकन कर पाए, हाँ? क्योंकि वो कुछ पढ़ा ही नहीं किया, तो उसके लिए तो वो क्या है, मतलब सारा सारे ही विद्वान हो गए ना उसके लिए, क्योंकि उसने कुछ पढ़ा ही नहीं किया। हाँ? निरक्षर व्यक्ति के लिए सारे ही विद्वान हो गए, है कि नहीं? लेकिन जो साक्षर है वो वो कुछ मूल्यांकन करने की ताकत रखता है ना, उसको पता है कि ये ये ठीक है, ये ठीक नहीं है। हाँ ऐसे। तो इसलिए ना ये बहुत बड़ा महत्वपूर्ण मुद्दा आज की तारीख में तो मैं कहूँगा बहुत रिलेवेंट हो गया है कि पहले साक्षर बनना चाहिए। हाँ, मुझे अपने संप्रदाय के ग्रंथ सीखने में इतना मैं बिजी हूँ कि भाई मेरे को समय नहीं है किसी और को सुनने का। हाँ, पहले मैं तो जान तो लूँ प्रभुपाद जी ने क्या दिया है हमको, पहले मैं जान तो लूँ रूप गोस्वामी ने क्या दिया है, जीव गोस्वामी ने क्या दिया, उसमें ही मेरी जिंदगी चली जाएगी शायद। तो मुझे कहाँ समय है किसी और को सुनने का और किसी और का जानने का और उसको फॉरवर्ड करने का और वायरल करने का, ये वो सब चीजें। तो इसलिए भक्तों मैं वही कह रहा हूं कि देखो राइट ट्रैक समझ लेना चाहिए भक्ति में, हाँ, तो आपकी भक्ति संरक्षित रहेगी। आपका राइट ट्रैक समझा नहीं ना तो फिर भक्ति में बहुत सारी बाधाएं आती हैं। तो राइट ट्रैक होता है कि आपने दीक्षा ले ली ना इस संप्रदाय में, इसको स्वीकार कर लिया ना अपने आ, क्या कहते हैं, जैसे स्त्री होती है आ, उसने विवाह कर लिया ना पति से, एक पुरुष से, तो अभी बस वो उन्हीं की सेवा करेगी, हाँ, उनको समझेगी, उनकी क्या रुचि है क्या नहीं है उसको जानने का प्रयास करेगी, उसके अनुसार सेवा करेगी, हाँ, ऐसी बात होती है ना। तो वैसे एक संप्रदाय में दीक्षा लेते हैं तो फिर उस संप्रदाय के आचार्यों का क्या मत है, क्या रुचि है, किसको मानते हैं किसको नहीं मानते, इसको प्रयास करना चाहिए। वो छोड़ के बाकी सारी चीजें दुनिया भर की सुन रहे हैं इधर उधर की, हाँ, तो ये क्या हो गया, वो ऐसे हो गया जैसे विवाहित पत्नी होती है और वो उसको अपने पति में इंटरेस्ट छोड़ के दुनिया भर के दूसरे लोगों में इंटरेस्ट है, हाँ, ऐसा हो गया। हाँ, वो निष्ठा नहीं है, वो सतीत्व नहीं है, है क्या नहीं ऐसे। तो इसलिए साक्षर, हाँ, साक्षर बनना चाहिए। <laughs> जनता साक्षर जरूरी है, निरक्षर जनता जो है ना वो बड़ा, हाँ, बचपन में हम लोग पढ़ते थे साक्षर जनता भूषण भारता, हाँ, ऐसे तो वो <laughs> वैसे हमारे संस्था में भी थोड़ी साक्षरता की जरूरी है। मैं देखता हूँ काफी सेंटिमेंटलिज्म बढ़ गया है, हाँ। इसलिए आप मूल ग्रंथों को पढ़ो, गीता पढ़ो, कोई कुछ बोल रहा है तो बोलो भाई ये कहाँ पे दिया है, आप थोड़ा बताएंगे, ये भागवत में कहीं बोला है, ये गीता में बोला है, कहीं रूप गोस्वामी जी ने, जीव गोस्वामी जी ने, विश्वनाथ चक्रवर्ती ने कहीं बोला है ये चीज? आप है तो प्रमाण बताइए, हम भी देखना चाहेंगे कि भाई ये कहाँ पे बोला है ऐसी चीज। हाँ एकदम। तो महात्मा जन दैवी प्रकृति के संरक्षण में रहते हैं, मतलब संप्रदाय के संरक्षण में रहते हैं। हाँ? हमारे लिए तो अभी श्रीमती राधा रानी जी का दर्शन और उनके चरणों में संरक्षण में रहना हमारे लिए तो अभी बहुत दूर है, क्योंकि हम लोग उतने शुद्ध नहीं हैं, हाँ? राधा रानी या श्री कृष्ण का दर्शन होने के, है क्या नहीं? लेकिन अगर हम आध्यात्मिक संप्रदाय की आ, हमारी जो विरासत है, हमारे आचार्य है, उनके चरणों में रहेंगे तो एक दिन हम भी पात्र बनेंगे कि जिससे हमें भगवान का, प्रिया जी का दर्शन हो। इसी बात है क्या नहीं? तो ये इसको दैवी प्रकृति के संरक्षण में कहा गया। संप्रदाय के प्रामाणिक आचार्यों के ग्रंथों का अध्ययन कीजिए, उनके ग्रंथों के अनुसार भक्ति जो है उसका अनुसरण कीजिए। भक्ति के कौन से सिद्धांत हमारे संप्रदाय में हम स्वीकार करते हैं, कौन से सिद्धांत नहीं करते हैं। ऐसा नहीं कि भाई सब एक होता है, ऐसा नहीं होता सब एक। हाँ, वही बोल रहा हूं, मूल्यांकन की जिसके पास ताकत ही नहीं है कुछ, क्योंकि वो कुछ पढ़ा ही नहीं है, वो क्या मूल्यांकन करेगा? उसको कुछ नहीं समझता, उसको लगता है सब ठीक है, ये बाबा भी ठीक, वो बाबा भी ठीक, ये महाराज ठीक, वो महाराज ठीक, हाँ, सबको ऐसे। तो इस श्लोक में महात्मा का वर्णन हुआ है। महात्मा का सबसे पहला लक्षण है कि वह दैवी प्रकृति में स्थित रहता है। दैवी प्रकृति, हाँ, जो आध्यात्मिक शक्ति है उसके, भौतिक प्रकृति के अधीन नहीं होता। भौतिक प्रकृति के अधीन व्यक्ति वो तो पूरा विमोहित रहता है, हाँ, पूरा माया शक्ति के अधीन जो है वो तो क्या है, अलग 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 माया के आ, विचारों से प्रभावित होता रहता है। जीव माया जो जीव को मोहित करती रहती है, आ, ऐसी माया। लेकिन जो शरणागत हो जाता है वो दैवी प्रकृति के अधीन, ये बात है इस प्रकार से। तो इसी को महात्मा कहते हैं। देखो प्रभुपाद जी इस श्लोक को बहुत बार उद्धृत करते थे, हाँ, क्योंकि महात्मा शब्द खास करके भारत में महात्मा शब्द बड़ा प्रसिद्ध है, राजनेताओं को आदि भी महात्मा कहा गया। तो प्रभुपाद जी ने कई बार ये श्लोक को उद्धृत किया। आप देखो उनके प्रवचनों में कहते थे कि देखो महात्मा का श्री कृष्ण ने बताया हुआ लक्षण क्या है, ये लक्षण है महात्मानस्तु माम पार्थ प्रकृतिम दैवीम प्रकृतिम आश्रिता। तो ऐसे व्यक्ति को महात्मा कहना चाहिए, बस, किसी को भी महात्मा नहीं कह सकते। अर्थात ये सारी बातें प्रभुपाद जी करते थे और प्रभुपाद जी कुछ चीजें बोल सकते थे, हमारा अधिकार नहीं होता कुछ कुछ चीजें बोलने का, तो इसलिए मानो ये टाइटल किसी को दिया भी हो राजनेताओं को आदि, ठीक है, हमें कोई आपत्ति नहीं उससे, लेकिन मुद्दा ये है कि वास्तविक महात्मा कौन है। देखिए, हाँ, कृष्ण के आ, लक्षण अनुसार इस व्यक्ति को महात्मा कहते हैं और ऐसा महात्मा बनने का प्रयास करना चाहिए। ऐसा नहीं कि महात्मा कह रहे हैं लेकिन काम तो दूसरे ही सब दुरात्मा की तरह उल्टे पुल्टे काम करते हैं, हाँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। शुद्ध भक्त तो कृष्ण के अन्य स्वरूपों यथा चतुर्भुज महाविष्णु रूप से भी आकृष्ट नहीं होते। देखो मतलब <clears throat> गौड़ीय संप्रदाय में तो हम लोग इतना है कि हम लोग किसी का असम्मान नहीं करते, लेकिन यहाँ तक कि <clears throat> महाविष्णु या कृष्ण जो विष्णु के दूसरे रूप है उनकी भी आराधना नहीं करते हम लोग। क्षमा कीजिए। <clears throat> हाँ, तो शुद्ध भक्त को भगवान के ही रूप है ये सारे दूसरे भी, हाँ, लेकिन खास करके जो श्री कृष्ण के भक्त है गौड़ीय संप्रदाय के अंतर्गत, वो तो श्री कृष्ण भगवान के प्रति ही आकृष्ट होते हैं। भगवान के अन्य विस्तार है वे भी भगवान के ही रूप है, लेकिन उनके प्रति वे सम्मान रखते हैं, उनको नमस्कार करते हैं, लेकिन भक्ति तो श्री कृष्ण के ही करते हैं। हाँ, ऐसी बात। तो देखो इस चीज को भी समझना चाहिए, हाँ? नहीं तो कभी-कभी क्या हो जाता है, भक्ति में आके हम लोग हम हमारे संप्रदाय में किसकी किनकी आराधना करते हैं आदि, इन चीजों को भी समझना चाहिए। नहीं तो फिर आ, घर में हम लोग, मतलब घर की बात नहीं कर रहा, लेकिन फिर ऐसा हो जाता है कि जो जिस जगह से आता है उसको लगता है कि वो उस जगत का, मतलब उस उस वैकुंठ का अधिवासी है। हाँ, जैसे कोई साउथ इंडिया से आता है तो उसको लगता है वो बालाजी के वैकुंठ से आया है। कोई महाराष्ट्र से तो उसको लगता है वो पांडुरंग का भक्त है। कोई नॉर्थ इंडिया से आया तो वो तो श्री कृष्ण के भक्त होते हैं ज्यादातर, तो उनको लगता है कृष्ण तो हमारे है। हाँ, ऐसे कोई पुरी से आता है तो उसको लगता है कि मैं तो हम तो जगन्नाथ वाले हैं। हाँ, तो देखो, कृष्ण, जगन्नाथ, ये तो ठीक है, ये तो भगवान के ही रूप है और इसको गौड़ीय संप्रदाय के अंतर्गत इन अर्च विग्रहों को पूजा भी जाता है। लेकिन खास करके जहां पे विष्णु रूप है, चतुर्भुज आदि वगैरह वगैरह, तो हम निश्चित रूप से उनका नमन करते हैं, सम्मान भी करते हैं वगैरह। लेकिन तो भी एक एक संप्रदाय में आपने जिस दीक्षा लिया है ना, तो उसका एक भाव रहता है, उसकी एक निष्ठा रहती है, उसको भी आपको ग्रहण करना होता है। हाँ, ऐसे नहीं कि कल को आपने घर पे आ, और कोई डीटी ला दी, आ, इसकी भी डीटी, उसके भी अर्च विग्रह ला दिया, ये भी वो भी, ऐसे नहीं होता। आपको जो गुरु की शिक्षा, गुरु की कृपा से जो अर्च विग्रह की आराधना करने के लिए कहा है, उनका ही आराधना करना चाहिए। ये बात है। तो संप्रदाय के भाव को भी समझ लेना चाहिए। देखो, प्रभुपाद खुद कह रहे हैं, हाँ, मैं नहीं कह रहा ये। शुद्ध भक्त तो कृष्ण के अन्य स्वरूपों यथा यथा चतुर्भुज महाविष्णु रूप से भी आकृष्ट नहीं होते। आकृष्ट नहीं होते इसका अर्थ ये नहीं कि सम्मान नहीं करते, नहीं नहीं, बिल्कुल सम्मान करते हैं पूरा पूरा, क्योंकि वो कृष्ण का ही रूप है। हाँ, इस बात को जानिए। बस जब भक्ति करनी है हमें, जब आराधना करनी है, तो हम लोग श्री कृष्ण की आराधना करते हैं, राधा कृष्ण की आराधना करते हैं हमारे संप्रदाय में। हाँ, इस प्रकार से। तो इसलिए भगवान ने भी कहा है, भजंती अनन्य मनसो, अनन्य मन से, मतलब मायावी चीजों से मन हटा के तो निश्चित ही, लेकिन यहां तक कि देवताओं से भी मन हटा के, यहां तक कि भगवान के दूसरे रूपों से भी मन हटा के, हाँ, उसको अनन्य मनसो कहते हैं। अनन्य मनसो, हाँ, एकदम। क्या करते हैं ऐसे महात्मा? सततम कीर्तयन्तो माम यतन्तश्च दृढ़व्रताः नमस्यन्तश्च माम भक्त्या नित्ययुक्ता उपासते। देखो, ये महात्माओं के कार्य जो है वो बोले गए। सुजाता माता जी अनुवाद पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम। ये महात्मा मेरी महिमा का नित्य कीर्तन करते हुए दृढ़ संकल्प के साथ प्रयास करते हुए मुझे नमस्कार करते हुए भक्ति भाव से निरंतर मेरी पूजा करते हैं।
हम्म, ठीक है। तो देखो क्या करते हैं ये महात्मा। हाँ, तो सीधा सीधा भगवान के शब्दों में, कभी कभी लोग कहते हैं ना मायावादी की महात्मा लोग जो है किसको महात्मा कहेंगे, तो सीधा भगवान ने परिभाषा कर दी है दो श्लोकों में महात्मा की। तो क्या करते हैं वो? सततम कीर्तयंतो माम, वो हमेशा ही मेरा कीर्तन करते हैं। <clears throat> तो कीर्तन मतलब देखो इसमें सब टाइप का कीर्तन आया। हाँ, कभी कभी ऐसे श्लोकों को लेके भी कुछ लोग थोड़ा ट्विस्ट कर देते हैं, बोलते कि देखो भगवान कहते हैं कि सततम कीर्तयंतो माम, मतलब हमेशा 24 घंटा कीर्तन करना चाहिए। हाँ, तो बुक डिस्ट्रीब्यूशन करने वाले या प्रीचिंग करने वाले, शास्त्र पढ़ने वाले, ये सब माया में, और कीर्तन करने वाले सिर्फ जो है वो महान। हाँ, देखो ये कल जीव की बुद्धि कैसे देखो होती है, ये कैसे कुंठित बुद्धि होती है, किस प्रकार से काम करती है। हाँ, हर कोई को लगता है कि मैं जो कर रहा हूं वही ग्रेट। <laughs> हाँ, हर एक ऐसा सोचता है। हाँ, खास करके अज्ञान, अज्ञानी जीव, हाँ, अज्ञान वश। तो सततम कीर्तयंतो माम, ये कीर्तन मतलब ये गुण कीर्तन, नाम कीर्तन, रूप कीर्तन, हाँ, सब कुछ आ गया इसमें। कीर्तन का अर्थ सिर्फ ऐसे नहीं होता मृदंग करताल लेके उसका गाना बस, हाँ, वो कीर्तन नहीं। कीर्तन तो सब कुछ कीर्तन ही होता है। देखो, हाँ, रूप कीर्तन, जब भगवान के गुण का कथा कर रहे हैं हम लोग, हाँ, जैसे भागवत आदि में भगवान का सुंदर रूप जो है उसका कीर्तन, उसका कीर्तन हो रहा है वहां पर, रूप कीर्तन कहते हैं उसको। हाँ, रूप गोस्वामी बताते हैं इसके बारे में, आपने सीखा है इसको भक्ति रसामृत सिंधु आदि में। तो गुण कीर्तन, जब भगवान के गुणों की चर्चा हो रही है, गुण कीर्तन। जब नामों का कीर्तन हो रहा है, नाम कीर्तन, हाँ, नाम संकीर्तन या नाम कीर्तन, हाँ, तो रूप कीर्तन, गुण कीर्तन, लीला कीर्तन, नाम कीर्तन, सब कुछ कीर्तन है ऐसे। ठीक है, तो इसका अर्थ इस श्लोक का ऐसे मत लीजिए 24 घंटा सिर्फ नाम जपना है करके, नहीं। हाँ, अलग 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 सारे ही भक्ति के अंग है, अलग अलग प्रकार से भक्ति के अंग को करना चाहिए। निश्चित उसमें सबसे ज्यादा जो है शक्तिशाली नाम है। हाँ, हाँ, अखंड नाम जो है वो सबसे ज्यादा शक्तिशाली है, उसमें तो कोई डाउट नहीं। हाँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि साधक की दशा में जब आपके पास उतनी टेस्ट भी नहीं है, उतनी रुचि नहीं है नाम कीर्तन में आदि, और फिर जबरदस्ती कह रहे कि भाई चौबीस घंटा नाम जप करो, वो भाग जाएगा, वो कर नहीं पाएगा। तो इसलिए प्रैक्टिकल सर्विस दी प्रभुपाद जी ने अच्छे से कि सेवा भी करनी पड़ती है, फिर उस नाम को करने की क्षमता हम में आ जाती है। नहीं तो नाम करने को लगाइए किसी को चौबीस घंटा, देखो दो चार पांच दिन एक हफ्ता का फिनिश्ड, नहीं कर सकता वो। हाँ, उतनी रुचि नहीं है ना, क्योंकि हाँ, जब रुचि हो जाती है उत्पन्न तब व्यक्ति नाम को कर सकता है वैसे। और उस स्तर में भी, रुचि के स्तर में भी ऐसे नहीं कि सिर्फ नाम है, नाम है, लीला है, उस उस वक्त भी सारे ही अन्य अन्य चीजें भी होती है। लीला कीर्तन होता है, नाम स्मरण होता है, गुण स्मरण होता है, हाँ, सब कुछ है। तो ये एक पूरी प्रोसेस है, मेरा ये कहना है। इसमें ऐसे नहीं कि भाई कीर्तन वाले सेवा वालों का मजाक उड़ा रहे या सेवा वाले कीर्तन वालों का मजाक उड़ा रहे और दोनों शास्त्र पढ़ने वालों का मजाक उड़ा रहे और शास्त्र पढ़ने वाले you know इन दोनों का मजाक उड़ा रहे, ये ठीक नहीं। हाँ, ये ऐसे नहीं है बात। हर एक को विधि को समय और उसका जगह है। हाँ, प्रभुपाद जी ने सोलह माला बताई, कम से कम आप सोलह से ज्यादा कर सकते हो, अच्छी बात है, लेकिन साथ ही साथ सेवाएं भी बहुत जरूरी है। सेवा नहीं करोगे तो आप माला करने के लिए रहोगे नहीं, आप टिकोगे नहीं, एक्चुअली गायब हो जाओगे आप कुछ दिनों में। हाँ, ये बात होती है क्योंकि टेस्ट नहीं है, वो रुचि नहीं है वैसे। हाँ, तो चौसठ करने का कभी कभी लोगों की इच्छा रहती है, लेकिन कोई अधिकारी है उस प्रकार की रुचि है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं है रुचि तो नहीं कर सकता वो चौसठ। समय भी दे दो गायब हो जाएगा, वो भाग जाएगा, नहीं करेगा। तो सेवा, हाँ, तो इसलिए ये अलग अलग सेवाएं दी प्रभुपाद जी ने। शास्त्र का पठन करो, शास्त्र का स्मरण करो, और शास्त्र को बोलो, शास्त्र को बांटो। हाँ, जैसे अभी मैराथन चल रहा है, कल गीता जयंती है, है कि नहीं? तो हम लोग पूरा गीता आदि का वितरण करते हैं इस महीने में, पूरा मैराथन मंथ में सबको शास्त्र बांटते हैं। ये भी तो कीर्तन है ना, बृहत कीर्तन है ये तो। हाँ, है कि नहीं? बृहत मृदंगा कहते थे प्रभुपाद जी बुक डिस्ट्रीब्यूशन को, तो ये भी कीर्तन है, सब कुछ। हाँ, वैसे जो शास्त्र पढ़ के बता रहे वो भी कीर्तन है। ऐसे नहीं बुक डिस्ट्रीब्यूशन वाले जो शास्त्र पढ़ रहे हो उसको निंदा कर रहे, बोल रहे कि क्या तुम तो पढ़ते रहते हो, क्या फायदा तुम्हारा। हाँ, हमें बांटने वाले लोग सिर्फ नहीं चाहिए, हमें पढ़ने वाले भी लोग और पढ़ाने वाले भी लोग चाहिए। तो सिर्फ बांटते बैठे के बस कुछ काम का नहीं है। वो बांटते बैठ गया, बांटते बांटते बैठा, खुद पढ़ा ही नहीं कभी किताब, तो उसको जीवन में पता ही नहीं चला कि भाई ये किताब में क्या था। हाँ, तो चेतना वही की वही रह गई। हाँ, उसको भी लाभ होगा प्रभुपाद की कृपा से, लेकिन ऐसे नहीं होता। भक्ति की विधि पूरी पूरी एकदम कंप्लीट है। हाँ, आपको शास्त्र पढ़ने भी पड़ते हैं, समझने भी पड़ते हैं। आप पढ़ोगे नहीं तो बोलोगे क्या? हाँ, है कि नहीं? और फिर जीवन में उतारोगे क्या? तो दोनों भी करना पड़ता है। हाँ, जिसका जब समय है उसके अनुसार आ, उस सेवा में लग जाना चाहिए, ये बात। तो सततम कीर्तयन्तो माम यतन्तश्च दृढ़व्रता, और बड़े दृढ़ता से मेरे भक्त जो है, महात्मा जो है, वो यत्न करते हैं, प्रयास करते हैं मेरी सेवा का। हाँ, देखो बड़ी अच्छी चीज कह रहे हैं, दृढ़व्रता, बड़े दृढ़ता से, दृढ़ संकल्प पूर्वक। हाँ, ये बहुत प्रभुपाद जी ने कई जगह इन श्लोकों को उद्धृत किया है, इसलिए मैं इसको समय लेके बता रहा हूँ, क्योंकि ये श्लोक बहुत प्रभुपाद ने कोट किए हैं हर जगह, बहुत महत्वपूर्ण श्लोक है। यतन्तश्च दृढ़ व्रत, दृढ़ता से, एकदम संकल्प से भक्त जो है भक्ति में प्रयास करता है, यत्न करता है। तो भक्ति में कभी हम लोग प्रोत्साहित हो जाते हैं, कभी-कभी हतोत्साहित हो जाते हैं, लेकिन दृढ़ता से आगे बढ़ना चाहिए, है कि नहीं? हाँ। अगर आपका गंतव्य फिक्स्ड है, मानो कभी आपको पूना से मुंबई जाना है, तो पूना से मुंबई जाते हुए कभी-कभी हो सकता है बीच में ट्रैफिक जैम लग जाए, आप आधा घंटा एक जगह से हिल ही नहीं पाए, या कभी-कभी रास्ते पे जाते हुए कुछ लैंडस्लाइड हो गया, पहाड़ गिर गया, उसके कारण आपको दूसरे रूट से जाना पड़ गया, तो 20 किलोमीटर बढ़ गया, जो भी है, आप उन जो भी व्यवधान होते हैं उनको सहन करते हुए दृढ़ संकल्प से आगे बढ़ते हो ना। क्यों? क्योंकि गंतव्य फिक्स्ड है, मुझे मुंबई पहुंचना है कैसे भी कर, है कि नहीं? तो जब गंतव्य फिक्स्ड होता है तो आगे बीच में जो भी वहां तक पहुंचते हुए व्यवधान आते भी है तो व्यक्ति उसको सह लेता है, व्यक्ति उसमें से मार्ग निकाल लेता है कुछ कुछ, हाँ, कि ठीक है इस स्थिति में फिर क्या कर सकते, कुछ डिटूर है, कुछ अलग से जाके, ऐसे सोचते हैं ना। तो वैसे भक्ति के मार्ग में भी कभी कुछ व्यवधान भी आते हैं तो उसको सह लेना चाहिए और उपाय निकाल के आगे बढ़ते चलना चाहिए।
ऐसे नहीं कि भक्ति में कुछ व्यवधान आ गए तो बस हतोत्साहित होके बैठ गए उधर ही, यू टर्न लेके घुमा दिया वापस, नहीं। तो आगे बढ़ना चाहिए, उसके लिए कुछ मार्गदर्शन चाहिए तो लेना चाहिए। हाँ, कुछ आपको जरूरत है मार्गदर्शन की, उत्साह की, तो वैसा संग लेना चाहिए भक्तों का। हाँ, और दृढ़ता से आगे बढ़ना चाहिए, दृढ़ व्रता, ये महात्माओं का गुण है। नमस्यन्तश्च माम भक्त्या, आप मुझको ही नमस्कार करते हैं, मेरी आराधना करते हैं, नित्य युक्ता उपासते, और भक्ति से युक्त होके हमेशा नित्य रूप से मेरी उपासना करते रहते हैं। हाँ, तो ये महात्माओं के चार गुण बताए, आप देख सकते हो कि क्या है वो। सततम कीर्तयन्तो यतन्तश्च दृढ़व्रता नमस्यन्तश्च नमस्य नमस्यन्तश्च माम भक्त्या और नित्य युक्ता उपासते। ये चार गुण है। क्या करते हैं महात्मा? नित्य कीर्तन करते हैं, दृढ़ संकल्प के साथ प्रयास करते हैं, मुझे नमस्कार करते हैं और भक्ति भाव से निरंतर मेरी पूजा करते हैं, इस प्रकार से। तो ये जो है एक महात्मा का गुण जो है, उसके कार्य जो है वो बताया। देखिए प्रभुपाद जी कहते हैं, सामान्य पुरुष को रबर की मोहर लगाकर महात्मा नहीं बनाया जाता। यहाँ पर उसके लक्षणों का वर्णन है। हाँ, दोनों भी श्लोकों में महात्माओं की बात हो रही है, तो उसके आधार पे है प्रभुपाद जी कह रहे हैं कि देखो महात्मा क्या करता है, सदैव भगवान कृष्ण के गुणों का कीर्तन करते रहता है, उसके पास कोई दूसरा कार्य नहीं रहता, कृष्ण के गुणगान में व्यस्त रहता है, निर्विशेषवादी नहीं होता वो। हाँ, है कि नहीं? सत्यम कीर्तयंतो माम, ऐसे निर्विशेषवादियों के जीवन में कीर्तन नहीं होता है कुछ। क्या कीर्तन करेंगे वो? वो हर नाम को माया मानते हैं, तो कीर्तन क्या करेंगे? खाक कीर्तन करेंगे वो। हर नाम माया है उनके लिए, तो फिर भगवान के नाम क्या हो गए? वो भी तो माया हो गए। तो इसलिए वो लोग कीर्तन नहीं कर पाते। अगर वो करते भी है कीर्तन तो वो एक, वो केवल देखो इधर उधर के गाने गाने की बजाय, आप कोई काम क्रोध लोभ वाले गाने गाने की बजाय हम लोग कीर्तन कर लेंगे, इस प्रकार का भाव रहता है उनका। हाँ, कुछ सात्विक हो जाएगा राजसिक और तामसिक की जगह, तो इस भाव से वो कीर्तन करते हैं। वास्तविक एक्चुअली उस नाम को वो हमारी तरह लेते नहीं वो। हाँ, गोलोकेर प्रेम धन हरि नाम संकीर्तन, नहीं नहीं नहीं, वो तो सोचते हैं कि देखो कृष्ण के नामों का कीर्तन नहीं करेंगे तो फिर कोई भौतिक सिनेमा का गाना गाएंगे या फिर और कुछ फालतू गाने गाएंगे। तो उससे अच्छा है कि ये सात्विक गाना गाओ, ऐसे सोचते हो, इसलिए कीर्तन करते हो लोग। ये तो उनको कुछ लेना देना नहीं है भगवान के नामों से एक्चुअली। हाँ, तो इसलिए कीर्तयंतो माम ये भक्त की ही पहचान है। जो व्यक्ति परमेश्वर के निराकार रूप ब्रह्म ज्योति के प्रति आसक्त होता है उसे भगवद गीता में महात्मा नहीं कहा गया। हाँ, तो भगवान खास करके ये कह रहे कि वो दैवी प्रकृति के आश्रित नहीं है, क्योंकि अगर वो भगवान के आ, नामों के प्रति आसक्त नहीं है, रूप के प्रति आसक्त नहीं है, तो फिर वो ऐसा व्यक्ति महात्मा नहीं कहलाया जा सकता। आ, भले वो ज्ञानी हो, लेकिन भगवान जिसको महात्मा के रूप में डिस्टिंग्विश कर रहे, उसको अलग से दिखा रहे यहाँ पर, वो व्यक्ति नहीं कहलाया जा सकता वो, इस प्रकार से। तो ये बात है। तो इसलिए श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम आदि बताया है प्रभुपाद जी ने, इन कार्यों में जो लगा रहता है हमेशा, ऐसा मनसा वाचा कर्मना, वो भी हाँ तीनों, मन से, वाचा से और कर्मों से, ऐसा नहीं सिर्फ मन से। भक्ति में जो कार्य उन्हें दृढ़ व्रत कहा है। तो जैसे दृढ़ व्रत के संदर्भ में प्रभुपाद जी क्या कहते हैं, जैसे एकादशी है, हाँ देखो कल ही एकादशी है, मोक्षदा एकादशी, हाँ तो एकादशी आदि के तिथियों में उपवास करना, या फिर जो भी हम लोग उपवास करते हैं, जन्माष्टमी, राधाष्टमी, गौर पूर्णिमा, नृसिंह चतुर्दशी आदि, रामनवमी आदि, इन सारे विष्णु तत्व या भगवान की प्रिया है उनके जो आविर्भाव तिरोभाव आविर्भाव दिन पर जो ये होता है उपवास आदि, उसको रखना, या एकादशी होती है उसको पालन करना, ये ये दृढ़ व्रता का बात कह रहे प्रभुपाद जी, इसको भी दृढ़ता से पालन करना चाहिए। देखो हमारे मार्ग में वैसे तो ज्यादा नियम है भी नहीं, देखा जाए तो कम नियम है, हाँ ज्यादा नियम नहीं है, तो इसलिए इन नियमों को कड़े अनुशासन से पालन करने का प्रयास करना चाहिए जितना संभव हो उतना। हाँ, ऐसे नहीं कि कोई निर्जल उपवास कर सकता है तो करे, कोई फल खा के कर सकता है तो करे, कोई नहीं भाई और भी कुछ एकादशी के जो सम्मत आइटम्स है वो खा के करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, कीजिए। जो भी है फोकस होना चाहिए कि अधिक माला करे, अधिक भागवत पढ़े, अधिक सेवाएं करे, इस पे ध्यान होना चाहिए, बस इसको दृढ़ता से पालन करना चाहिए। कभी कभी कुछ भक्तों को लगता है कि अरे हमसे एकादशी भी नहीं होगी, उसमें बहुत तपस्या हो जाती है, उस दिन अन्न मतलब अनाज ग्रहण नहीं कर सकते। हाँ, मैंने कभी कभी देखा है, ये ये ठीक नहीं है एक्चुअली। हाँ, एकादशी एकमात्र व्रत है कि जो मतलब वैष्णव के द्वारा अपेक्षित है, तो एकादशी एकमात्र व्रत मतलब मैं कह रहा हूँ कि हम लोग अन्य अन्य व्रत करने की जरूरत नहीं है ज्यादा। जैसे कई सारे व्रत होते हैं ना कर्मकांड में, संपूर्ण चातुर्मास आदि में आपने पढ़े भी होंगे कई सारे। हाँ, तो वो व्रतों की इतनी जरूरत नहीं होती, लेकिन जैसे एकादशी व्रत है, हाँ, तो ये तो एकदम व्रतों की प्रमुख तिथि है, वो एकदम सर्वश्रेष्ठ है, तो उसमें भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए आइडियल, हाँ, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हाँ, तो एटलीस्ट पंद्रह दिन में एक बार तो हम लोग उतनी तपस्या कर सकते हैं। और वो भी अगर आप फल फूल खा के <laughs> एकादशी आइटम खा के कर रहे तो फिर तो कोई परेशानी होनी नहीं चाहिए। हाँ, लेकिन आजकल मैं ये भी सुनता रहता हूँ कभी कभी लोग कहते हैं कि अरे एकादशी बहुत बड़ी तपस्या है हमारे इसमें, क्या एक्चुअली हाँ बड़ी तपस्या नहीं है वो। हाँ, सब कुछ प्रभुपाद ने जी ने तो एकदम सम्मति दी है जो भी एकादशी को जिस भी स्तर पर करना चाहते हो ऐसे, तो उतनी दृढ़ता जरूरी है। हाँ, जो भी आविर्भाव दिन है, तिरोभाव दिन है या एकादशी जैसे व्रत है, उस पे यथाशक्ति प्रयास करना चाहिए, उसको पालन करे। जैसा कि इसी अध्याय के द्वितीय श्लोक में कहा है, भक्ति न केवल सरल है लेकिन इसे सुखपूर्वक किया जा सकता है। हाँ, सुसुखम कर्तुम अव्ययम, है कि नहीं, हमने पढ़ा उसके बारे में। कठिन तपस्या करने की आवश्यकता नहीं है भक्ति में। गृहस्थ है तो गृहस्थ रहे, संन्यासी है तो संन्यासी बने, ब्रह्मचारी है ब्रह्मचारी रहे, कोई भी रहने दो। आ, सक्षम गुरु के निर्देशन में प्रभुपाद कहते हैं वो भक्ति में व्यक्ति जो है आनंद से सुख से रह सकता है। ऐसे जरूरी है बस वो कि उस संन्यास का मतलब उस आश्रम का व्यक्ति उसी आश्रम में रहे। कोई ब्रह्मचारी मनोभाव वाले को आपने गृहस्थ बना दिया तो बेचारा दुखी हो जाएगा और दूसरों को भी दुखी बना देगा, क्योंकि भाव था ब्रह्मचारी का, मेंटालिटी ब्रह्मचारी की थी और उसको जबरदस्ती गृहस्थ बना दिया। और उल्टा भी गृहस्थ की मानसिकता है लेकिन उसको जबरदस्ती ब्रह्मचारी बना दिया तो वो भी बड़ा उत्पात करेगा फिर। हाँ, ऐसे। और सन्यासी के बारे में तो क्या कहना, सन्यासी तो व्यक्ति तभी बनना चाहिए जब वो पूरी तरह से आ, पूरी तरह से इंद्रिय भोग के इच्छा से मुक्त हो जाए। हाँ, पूरी तरह से तभी वो सन्यासी है, क्योंकि उस मार्ग में तो वापस आने का कोई स्कोप ही नहीं होता है वहां पे। बस सन्यास मतलब वो जीवन के अंत तक सन्यासी ही रहेगा फिर वो, हाँ, वहां से पीछे नहीं आना होता बिल्कुल। ब्रह्मचारी को तो गृहस्थ बनने के लिए अनुमति है, लेकिन सन्यासी कभी चेंज नहीं कर सकता।
उसको बड़ा जघन्य माना गया है, संन्यास त्याग करना किसी के द्वारा ऐसा। तो इसलिए सुसुखम, अगर व्यक्ति की मानसिकता देखते हुए उसको उचित आश्रम में स्थित कर दे तो बड़ा सुसुखम भक्ति जो है आराम से की जा सकती है, एकदम बढ़िया से। हाँ। संसार में किसी भी अवस्था में कहीं भी भगवान की भक्ति करके वास्तव में व्यक्ति महात्मा बन सकता है। बड़े अच्छे शब्द लिखे हैं प्रभुपाद जी ने इस प्रकार से। ठीक है, तो दो प्रकार के ये लोग हो गए, आ, इनकी बात हो गई। तो हरे कृष्ण, तो ये दो प्रकार के लोग हैं, एक भगवान के जो उपासक नहीं है, हाँ, वास्तविकता तो गलत धारणा वाले ये, और दूसरे ये जो कि महात्मा है। अभी कुछ अन्य प्रकार के उपासकों की बात होगी, तो ये जो है बात पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, अठारहवें श्लोक तक चलेगी, तो इसको पूरा करते हैं पहले, फिर मैं कुछ प्रश्न लेता हूँ। ज्ञान यज्ञेन चाप्यन्ते यजन्तो माम उपासते एकत्वेन पृथक्त्वेन बहुधा विश्वतो मुखम। वैभवी माता जी अनुवाद पढ़िए आप।
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
धन्यवाद।
अन्य लोग जो ज्ञान के अनुशीलन द्वारा यज्ञ में लगे रहते हैं, वे भगवान की पूजा अनेक अद्वय रूप में, विविध रूपों में तथा विश्व रूप में करते हैं।
उनके अद्वय रूप में
उनके अद्वय, उनके अद्वय रूप में।
हम्म यस, उन, हाँ, हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण।
<clears throat> उनके अद्वय रूप में, विविध रूपों में तथा विश्व रूप में करते हैं। तो देखो, तीन प्रकार के उपासक बताए अभी, जो कि भक्तों से भिन्न है। हाँ, ये अलग उपासक है। वो महात्माओं की बात हो गई, वो भक्ति मार्ग के अनुयायी जो है वे महात्मा, वो दो श्लोकों में वर्णन हो गया। ये जो लोग हैं ना, कुछ अलग लोग हैं जो क्या करते हैं, भगवान की उपासना करते हैं, लेकिन कैसे करते हैं? ज्ञान यज्ञ के द्वारा। हाँ, तो ज्ञान यज्ञ के द्वारा मतलब क्या? उनका जो भाव होता है वो ज्ञानी का भाव होता है। हाँ, मतलब क्या? ज्ञान का जो चिंतन होता है, ज्ञान की वजह से, ज्ञान के द्वारा, उस चिंतन का उन, उनके अनुशीलन में बहुत प्राधान्य होता है। हाँ, तो जैसे एकत्वेन, हाँ, तीन कैटेगरी है ये देखो, एकत्व, पृथक्त्व और विश्वतोमुखम, ऐसी तीन कैटेगरी है। हाँ, तो क्या है ये? तो देखो, ये एकत्व वालों को कहते हैं अहंग्रहोपासक। हाँ, अहंग्रहोपासक, इसको विश्वनाथ चक्रवर्ती ने अपनी टीका में समझाया, मैं जो बता रहा हूं ये।
ठीक है, तो एकत्व मतलब अहंग्रहो, अहम ग्रहो, ये दोनों शब्दों को जोड़ दीजिए तो बनेगा अहंग्रहोपासना। हाँ, तो मतलब वो क्या है, एकत्व वाला व्यक्ति स्वयं को भगवान जो है उनसे अभिन्न मानता है और ऐसे मानते हुए वो आराधना करता है। हाँ, देखो ये थोड़ा सा अलग है मायावाद से। हाँ, मायावादी क्या होता है, वो भगवान के शरीर को ही माया मानता है, भगवान के शरीर को माया मानता है। <clears throat> लेकिन अहंग्रहोपासक वैसा नहीं होता। हाँ, अहंग्रहोपासक वो मानता है कि देखो जैसे भगवान जो है उन्हीं भगवान का एक रूप या एक प्रति, प्रतीक नहीं, एक रूप जो है मैं हूं। हाँ, तो इसलिए मैं भगवान को भगवान से अभिन्न बन के ही उनकी आराधना जो है वो कर सकता हूं। तो अहंग्रहोपासक जो है वो भगवान को और उसको स्वयं को एक मानता है, भले ही वो भगवान के शरीर को माया न माने, हाँ, लेकिन वो मानता है कि मैं भी वही हूं, मेरा भी स्वभाव वही है जो भगवान का है, ऐसे। तो इस प्रकार से अहंग्रहोपासक जो है वो स्वयं को भगवान से अभिन्न मानते हुए आराधना करता है, ऐसे उसको एकत्व कहते हैं। पृथक्त्व होता है वो होता है प्रतीकोपासक। हाँ, प्रतीक उपासक, दोनों शब्दों को जोड़ दीजिए, प्रतीकोपासक। हाँ, तो प्रतीक किसको कहते हैं आप जानते हो? हाँ, इंडिकेटर, प्रतीक मतलब, हाँ, जैसे देशभक्ति का प्रतीक क्या है, तिरंगा है। तो देशभक्ति ये जो भावना है उसका प्रतीक वो तिरंगा होता है, बराबर है। तो वैसे पृथक्त्वेन में प्रतीकोपासना होती है। हाँ, मतलब क्या, जो भगवान है उनके प्रतीक के रूप में हर चीज को देखा जाता है। जैसे सूरज को प्रतीक के रूप में देखते हैं, भूमि को, चंदा चंद्रमा को, तारों को, पेड़ को, सब चीज को भगवान का प्रतीक करके देखा जाता है। हाँ, मतलब वो ऐसे मानते हैं जैसे ये भगवान की विभूति है, विभूतियां हैं भगवान की अलग अलग। तो किसको भी लेके वो आराधना करते हैं भगवान की। हाँ, मतलब वो मानते हैं कि ये भी भगवान है, ये भी भगवान का रूप है, ये भी भगवान का रूप, ये दीवार भी भगवान का रूप है, ऐसे। देखो ये अंडरस्टैंडिंग भक्तों की ऐसी नहीं होती, आप जानते हो, राइट। भक्त तो समझते हैं कि ये दीवार जो है ये तो माया शक्ति है भगवान की, हाँ, माया शक्ति का परिणाम है वो, है कि नहीं, तत्शक्ति परिणाम।
भक्त लोग ऐसे नहीं सोचेंगे कि ये पेड़ जो है ये भी भगवान है, दीवार भी भगवान है। हाँ, कन कन में भगवान है, लेकिन ऐसे नहीं कि दीवार ही भगवान है। हाँ, ऐसा नहीं है, दीवार में भी भगवान है परमात्मा के रूप में, लेकिन दीवार तो माया शक्ति है, भगवान माया शक्ति का परिणाम है। तो ये पृथक्त्वेन वाले प्रतीक उपासक होते हैं, वो हर चीज को भगवान जो है उसका प्रतीक मानते हैं। हाँ, मानते हैं कि मैं सूरज की भी उपासना कर सकता हूँ, दीवार की भी, हर एक की, क्योंकि ये सारे प्रतीक है उसी भगवान के प्रतीक, पृथक्त्वेन। हाँ, तो देखो इसके बारे में ज्यादा चिंता मत करो, ये लोग आपको दिखाई पड़ेंगे नहीं पड़ेंगे, और भगवान ने भी इसकी ज्यादा आगे चर्चा नहीं की है, तो इसलिए आप इसके बारे में चिंता मत करो कि ये हर एक क्या एग्जैक्टली है, कैसे है। हाँ, यहाँ पे इतने श्लोक में बोल के भगवान ने छोड़ दिया, फिर आगे बात भी नहीं करते अहंग्रहोपासक की या प्रतीकोपासक की, आप बात नहीं करते बिल्कुल भी आगे। हम्म। और तीसरा है बहुधा विश्वतो मुखम। हाँ, या बहुधा तीनों को भी लागू होता है अलग अलग प्रकार से। विश्वतो मुखम ये तीसरी कैटेगरी है। ये कौन है? विश्वरूप उपासक है। तो इसके बारे में आपने सुना होगा, विश्वरूप उपासक है जो कि समस्त विश्व को भगवान का रूप मानते हैं। हाँ, मानते हैं कि सारा विश्व ही भगवान का रूप है। हाँ, विराट रूप या विश्व रूप के उपासक जो है, तो हर चीज जो है इस जगत की वो ऐसे देखते हैं जैसे ये भगवान का हाथ है, भगवान के चरण है, भगवान के नेत्र है, भगवान के कान है, भगवान के, हाँ, सब कुछ, हर चीज को वो विश्व रूप विराट रूप जो है उसको कनेक्ट कर देते। बहुधा विश्वतो मुखम, ये तीसरी कैटेगरी के लोग हैं। और ये तीनों के तीनों जो है ज्ञान यज्ञ से भगवान की आराधना कर रहे हैं। एकत्व, पृथकत्व और विश्व, आ, मतलब अहंग्रहोपासक, प्रतीकोपासक और तीसरे जो है वो विश्वरूप उपासक। तीनों के तीनों क्या कर रहे हैं? ज्ञान यज्ञ के द्वारा भगवान की उपासना कर रहे हैं। तो देखो ये मायावादी नहीं है, ये एकत्व वाले या ये विराट रूप वाले, क्योंकि इन लोगों को भी मुक्ति मिलती है आगे। हाँ, ये मुक्ति के अधिकारी बनते हैं ये लोग। तो इसलिए अगर वो मायावादी रहेंगे तो उनको मुक्ति नहीं मिलेगी ना, क्यों मिलेगी? लेकिन ये मुक्ति के अधिकारी इसलिए बनते हैं, अर्थात सायुज्य मुक्ति के अधिकारी ब्रह्मा में लीन हो जाते हैं ये, क्योंकि उनका उसी प्रकार का मेडिटेशन रहता है। हाँ, ऐसी बात है। तो यस, तो ये तीन प्रकार के उपासक जो है इसका प्रभुपाद जी ने भी वर्णन किया है। तो खास करके प्रभुपाद को, प्रभुपाद जो पहला वाला है ये देखो, कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो इनसे भी निम्न होते हैं, इन्हें तीन कोटियों में रखा जाता है। परमेश्वर तथा अपने को एक मानकर पूजा करने वाले, परमेश्वर के किसी मनोकल्पित रूप की पूजा करने वाले और भगवान के विश्व रूप की पूजा करने वाले। तो देखो इसमें तो प्रभुपाद जी ने पहले वाले को तो अद्वैतीवादी के साथ ही तुलना की है, आ, क्योंकि ये पहला वाला जो है वो आ, अद्वैत वाले से थोड़ा सा फर्क है इसमें, लेकिन चूंकि ऐसे लोग ज्यादा दिखाई नहीं पड़ते और उल्टा जो दिखाई पड़ते हैं वे तो सारे अद्वैतवादी या मायावादी ही होते हैं, तो इसलिए प्रभुपाद जी ने पहले वाले लोगों को तो मायावादी की तरह ही आ, ये किया है, उनको आ, मान लिया है। दूसरे वाले लोग जो है उनको प्रभुपाद कहते हैं कि वे देवताओं के भी उपासक होते हैं इनमें, जैसे वे हर एक देवता को भगवान का ही रूप मान के मनोकल्पित रूप से पूजा करते हैं। और फिर तृतीय कोटि वाले की जो पूरे ब्रह्मांड को ही भगवान का रूप मानते हैं, हाँ, इस प्रकार से ऐसे। तो एक्चुअली प्रभुपाद जी खास करके आज की दुनिया में कैसे किस टाइप के लोग दिखते हैं उसके हिसाब से बात कर रहे हैं, हाँ, ऐसे। हालांकि इन शब्दों की अपनी एक टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग भी है, हाँ, प्रतीकोपासक, अहंग्रहोपासक और विश्वरूप उपासक, हाँ, ऐसे। तो खास करके वो आ, आगे चल के एक श्लोक में बताया जाएगा कि वो कैसे मुक्ति के भी अधिकारी हो जाते हैं वो, हाँ, उनको मुक्ति मिलती है। तो वो एग्जैक्टली मायावादी नहीं है एक्चुअली। हालांकि कई कई बार प्रभुपाद जी ब्रह्मवादी, मायावादी या आ, इन लोगों को थोड़ा एक जैसा ही ट्रीट करते हैं, क्योंकि आजकल आप देखोगे कि सब मिक्स्ड हो गया है ये, तो इसलिए प्रभुपाद जी वो वाली मानसिकता को पूरी मायावादी मानसिकता के रूप में वर्णन करते हैं कई बार, लाइक that, ऐसे है। हाँ, लेकिन ये अलग अलग है, ब्रह्मवादी अलग होता है, मायावादी अलग होता है, हाँ, अहंग्रहोपासक अलग होता है, हाँ, ये ये थोड़े से टेक्निकल डिफरेंसेस है उनमें। मायावादी मुक्ति का हकदार नहीं हो सकता, ब्रह्मवादी हो सकता है, अहंग्रहोपासक हो सकता है, ऐसी बात, विश्वरूप उपासक हो सकता है, प्रतीक वाला ये हो सकता है, ये सब लोग मुक्ति के अधिकारी बन सकते हैं। तो इसमें खास करके 16, 17, 18 में केवल जो विश्वरूप उपासक है उनकी बात हो रही है कि जो हर चीज को भगवान की विभूति करके देखते हैं।
और पूरे विश्व को ही भगवान का रूप मानते हैं। तो ये 16, 17, 18 में खास करके विश्वरूप उपासकों की बात करके फिर यहाँ पे विराम देते हैं इस विषय को भगवान। अहम क्रतुर अहम यज्ञः स्वधाहम अहम औषधम मंत्रोहम अहमेवाज्यम अहम अग्निर अहम हुतम। ठीक है, अनुवाद पढ़िए कोई।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
धन्यवाद।
किंतु मैं ही कर्मकांड, मैं ही यज्ञ, पितरों को दिए जाने वाला अर्पण, औषधि, दिव्य ध्वनि, मंत्र, घी, अग्नि तथा आहुति हूँ।
हम्म, तो देखो विश्व, धन्यवाद।
हरे कृष्णा।
विश्वरूप उपासक में कोई कर्मकांडी है, हाँ, भले कर्मकांड मार्ग का अनुष्ठान कर रहा है, लेकिन ऐसा सोचता है कि मैं ही, मैं मतलब यहाँ पे भगवान के लिए बोला जा रहा है, मैं मतलब अहम मतलब भगवान, भगवान ही वो वैदिक अनुष्ठान है, वही वो तर्पण है, उसमें जो औषधि यूज की जा रही है, मंत्र, अग्नि, आ, घृत जो, घृत मतलब घी जो प्रयोग किया जा रहा है, अग्नि जो जा रहा है, सब कुछ भगवान है, हाँ, सब कुछ। विश्वरूप उपासक ऐसा ही सोचता रहता है, ये भी भगवान है, ये भी भगवान, ये भी भगवान, मतलब ये सब भगवान की विभूतियाँ हैं। हाँ, उन विभूतियों को भगवान से अभिन्न देखता है सब कुछ। तो अग्नि भगवान का मुख है, हाँ, इस प्रकार से उसका मेडिटेशन रहता है कि सारा जो है वो एक विराट रूप जो है, विश्व रूप जो है, उसमें समाया हुआ देखता है ऐसा। तो एक्चुअली ये जो है मेडिटेशन, इस प्रकार का ध्यान, वो भक्ति के नीचे है, निम्न है ये भक्ति से। हाँ। भगवान का आध्यात्मिक शरीर सच्चिदानंद रूप है ना, तो उस रूप की जगह इस जगत की चीजों को ही सिर्फ भगवान की आँखें मानना, भगवान का हाथ मानना, ये, ये जो है इस प्रकार का ध्यान जो है ना, ये नीचे वाला ध्यान है, थोड़ा निम्न स्तर का है ये। लेकिन चूँकि ये व्यक्ति, इस प्रकार के व्यक्ति आध्यात्मिक शरीर के बारे में वगैरह अधिकारी नहीं होते उसको समझने के, इसलिए, इसलिए इस जगत की चीजों को इस प्रकार से विभूति मान के हर चीज को भगवान से कनेक्ट कर देते हैं। ये भगवान, सूर्य चंद्र भगवान की आँखें हैं, इंद्र भगवान के हाथ है, आ, सब कुछ, आ, अधर्म भगवान की पीठ है, आ, भगवान के वक्षस्थल जो है वो देवता है, ब्रह्मा है, आ, इस प्रकार से अलग अलग, जो भी है अलग अलग इस प्रकार से उनका जो ध्यान होता है वो इस प्रकार से करते हैं। पिताहमस्य जगतो माता धाता पितामहः वेद्यम पवित्रम ओंकार ऋक्साम यजुरेव च।
राधा राधानाथ प्रभु अनुवाद पढ़िए। हरि बोल। ठीक है, ज्योति माता जी आप पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। मैं इस ब्रह्मांड का माता, आश्रय, पितामह हूँ।
धन्यवाद।
म्यूट नहीं किया था।
ठीक है, नो प्रॉब्लम। हाँ माता जी पढ़िए आप।
मैं ज्ञेय, जानने योग्य, शुद्धिकर्ता तथा ओंकार हूँ। मैं ऋग्वेद, सामवेद तथा यजुर्वेद भी हूँ।
हम्म, तो इस ब्रह्मांड का पिता माता आश्रय तथा पितामह मैं ही हूँ। हाँ, मैं मतलब भगवान। ज्ञेय, हाँ, जो जानने योग्य है, ज्ञान, ज्ञेय, ज्ञाता, जो भी कुछ है, हाँ, वो सब कुछ भगवान ही है। शुद्धिकर्ता, हाँ, ओमकार, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, हाँ, सब कुछ भगवान से अभिन्न माना जाता है। देखो सारा विश्व ही बोल दिया तो फिर आप इस लिस्ट में कितना कुछ ऐड कर सकते हो, है कि नहीं? वो तो थोड़े बहुत कुछ आइटम भगवान ने बोल दिए इसमें, हाँ, लेकिन वो हर चीज को भगवान की विभूति करके ही देखते हाँ, ये भगवान से अभिन्न है, वो भगवान से अभिन्न है, दैट इज विश्वरूप एक्चुअली। हाँ, हर चीज भगवान ऐसे। तो इस टाइप का मेडिटेशन है तो फिर वो थोड़ा सा इम्पर्सनल भी हो जाता है, आप देख समझ सकते हो, क्योंकि सारी ही चीजों को भगवान के रूप में मानना है तो फिर अनंत ब्रह्मांड को, अनंत चीजों को आपको ब्रह्मांड भगवान के रूप में स्वीकार कर रहे हैं ऐसे। तो इसलिए ये एक निर्विशेषवाद जैसा ही हो गया है ये। हाँ, आ, इसलिए ये सारे मुक्ति के अधिकारी बनते हैं आगे, तो वो मुक्ति जो है वो सविशेष मुक्ति नहीं होती है, निर्विशेष मुक्ति होती है। मतलब वो भगवान के आ, तेज में विलीन हो जाते हैं ये सारे जो है ऐसे, क्योंकि समस्त चीजों को भगवान जो है उनकी ही विभूति मानते हैं। ऑफ कोर्स भक्त, भक्त जो होता है वो भी, उसका भी एक चेतना होती है कि वो क्या समझता है कि भगवान के ही सेवा के लिए है सब कुछ। हाँ, वो ऐसा नहीं बोलेगा कि ये सब कुछ भगवान है, वो बोलेगा ये भगवान की शक्ति है। हाँ, तो देखो दोनों में अंतर बता रहा हूं मैं। विश्वरूप उपासक कहेगा कि आ, ये दीवार भी भगवान है, ये जल भी भगवान है, आकाश भी भगवान है। आ, और हम क्या कहेंगे कि ये भगवान की शक्तियां हैं, ये भगवान नहीं है।
भगवान की शक्ति है और इस शक्ति को भगवान की सेवा में लगाना चाहिए। ये दोनों में अंतर होता है। हाँ। शक्ति का बोध कराते हैं हम लोग जो है वो इससे, तो वो लोग अभिन्न मानते हैं हर चीज को भगवान से, लेकिन ऐसा है नहीं ना। मतलब भगवान की शक्ति के रूप में वो भगवान से अभिन्न है, लेकिन उनका, उनकी धारणा वैसी नहीं होती। वो तो ऐसे सोचते हैं कि ये, ये भगवान का ही रूप है, ये सब भगवान है कि नहीं। भले ही हम लोग नरसिंह देव हम जानते हैं कि खंबे से आए, लेकिन हम लोग नरसिंह देव की आराधना करते हैं अर्चा विग्रह बना के, है कि नहीं। खंबा, खंबे का अर्चा विग्रह नहीं बनाते ना हम। हाँ। भले ही वो उग्र स्तंभ जो है उसकी आराधना, मतलब उसको सम्मान करते हैं, लेकिन अर्च विग्रह नहीं बनाएँगे ना उग्र स्तंभ का, वो तो नरसिंह देव का ही बनाते हैं। तो भगवान कहीं से भी प्रकट हो सकते हैं। मुद्दा क्या है, भगवान का अपना रूप है और उस रूप की आराधना करनी चाहिए। भले ही भगवान इस जगत से अभिन्न है, इसका अर्थ ऐसा नहीं होता कि इस जगत की कोई भी चीज लेके भगवान की आराधना करो, हाँ, ऐसा नहीं होता, ठीक है नहीं। तो ये बात है। आ, माता धाता पितामह, ठीक है। हाँ। गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी निवास शरणम सुहृत् प्रभव प्रलय स्थानम निधानम बीजम अव्ययम। ठीक है, राधा राधानाथ प्रभु आप पढ़िए अभी।
हरे कृष्ण, दंडवत प्रभु जी।
धन्यवाद।
मैं ही लक्ष्य पालनकर्ता, स्वामी, साक्षी, धाम, शरणस्थली तथा अत्यंत प्रिय मित्र हूँ। मैं सृष्टि तथा प्रलय सबका आधार, आश्रय तथा अविनाशी बीज भी हूँ।
हम्म, तो वे मानते हैं कि भगवान ही गति है, भगवान ही पालन करता है, स्वामी है, साक्षी है, निवास है। हाँ, अर्थात उस भगवान की धारणा में वो सोच सकते हैं कि सब कुछ भगवान ही है, लेकिन ये धारणा तो कॉमन है कि भगवान ही प्रभु है, साक्षी है, प्रभव है, प्रलय। ये तो भक्तों के भी, भक्तों का भी ऐसा ही भाव होता है, लेकिन हाँ, तो वैसे ही विश्वरूप उपासकों का भी ऐसा ही भाव होता है, तो वो बताया गया है इसमें। तो प्रभुपाद जी खास करके तात्पर्य भक्तों के भाव से ही लिखते हैं, भक्त लोग कैसे देखते हैं। हाँ देखिए, गति का अर्थ है गंतव्य लक्ष्य, चरम लक्ष्य तो कृष्ण ही है। हाँ, तो ये, ये पूरा तात्पर्य में भले विश्वरूप उपासक की बात हो रही है, प्रभुपाद लिखते हैं एक भक्त के दृष्टिकोण से। हाँ, मैंने बताया आपको ये प्रभुपाद जी की स्टाइल है, इस टाइप से लिखते हैं हमेशा वो। हाँ, कर्मयोग भी चल रहा है चर्चा, तो प्रभुपाद जी भक्ति योग के एंगल से लिखते हैं।
यहाँ पे विश्वरूप उपासक की बात हो रही है, प्रभुपाद जी भक्ति योग के एंगल से लिखते क्योंकि उनको पता है कि वो वाला मार्ग जो है उसका कोई अनुशीलन नहीं कर सकता, खास करके कलयुग में तो हाँ, कोई बहुत दुर्लभ है ऐसा कोई अनुशीलन करने वाला। तो जो मार्ग कृष्ण निष्कर्ष के रूप में बता रहे, सिद्धांत के रूप में बता रहे, उसी को प्रभुपाद बार बार बोलते रहते, बार बार बोलते रहते। तो इसलिए प्रभुपाद जी कभी कभी टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग के बारे में ज्यादा उसको स्ट्रेस नहीं देंगे। जैसे ये ये प्रतीकोपासना है, ये विश्वरूप उपासना है, ये अहंग्रह उपासना है, इस प्रकार की बातें बताएंगे नहीं भी बताएंगे, उनके ऊपर है जो भी है। हाँ, तो आपको जहां तक भाव समझ गया प्रभुपाद जी का तो ठीक है, हाँ ऐसा। लेकिन कुछ और आचार्य बताते भी है ये चीजें कि देखो यहाँ टेक्निकली क्या बोला जा रहा है एग्जैक्टली, ये चीज बोली जा रही है, ये चीज बोली जा रही है, ऐसे। हाँ, तो प्रभुपाद जी का मुद्दा ये रहता है कि भाई जो भी हो भक्त बनना चाहिए उसने, तो इसलिए इन तात्पर्यों में प्रभुपाद जी सीधा भक्ति का अर्थ दे रहे हैं वहां पर, हाँ पूरा पूरा एकदम, कि कैसे कृष्ण जो है वो गति है, कृष्ण प्रभु है, कृष्ण साक्षी है, हाँ सब कुछ बात। ठीक है, ओके। और एक श्लोक है इसमें, ये लास्ट श्लोक है इधर। तपाम्यहम अहम वर्षम निगृह्णाम्युत्सृजामि च अमृतम चैव मृत्युश्च सदसच्चाहम अर्जुन। सर्वमयी मणिमंजरी माता जी आप पढ़ेंगे?
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
धन्यवाद प्रणाम। यस,
हे अर्जुन, मैं ही ताप प्रदान करता हूँ और वर्षा को रोकता तथा लाता हूँ। मैं अमर अमर तो अमर तो हूँ और साक्षात मृत्यु भी हूँ। आत्मा तथा पदार्थ सत तथा असत दोनों मुझ ही में है। हरे कृष्ण।
ठीक है, हरे कृष्ण, धन्यवाद। तपामि अहम अहम वर्षम निगृह्णामि उत्सृजामि च। हे अर्जुन, मैं ही ताप प्रदान करता हूँ, मैं ही वर्षा को रोकता हूँ। अमृतम चैव, मैं अमृत हूँ, अमरत्व हूँ। मृत्युश्च, मैं मृत्यु भी हूँ, और आत्मा तथा पदार्थ दोनों मुझ में ही है। हाँ, तो सब कुछ समस्त चीजों के कारण, समस्त चीजों के निधान, समस्त चीजों के स्रोत, सब कुछ भगवान है। हाँ, वे ही अमरत्व है, मतलब वो ही अमृत प्रदान कर सकते हैं, शाश्वत जीवन प्रदान कर सकते हैं, और वे ही मृत्यु के भी कारण है। सब कुछ उनके अधीन है। हाँ, ये बात सदा सच्चा हम, आत्मा और पदार्थ दोनों भगवान से ही है, भगवान की शक्तियां हैं, है कि नहीं? एक तटस्थ शक्ति है, एक बहिरंगा शक्ति है, सब कुछ जो है वो भगवान में स्थित है।
ठीक है, यहाँ से आगे एक दूसरा विषय आता है कि देवता उपासक जो है उनके साथ भगवान के भक्तों की तुलना होगी। तो इसको अगले आ, सत्र में, अगले सत्र में शायद इस अध्याय को पूरा कर पाऊंगा मैं। सारे ही श्लोक ये काफी जगह कोट किए रहते हैं तो इसलिए कई बार इसकी चर्चा थोड़ी लंबी हो जाती है। आ, आगे भी देखो ऐसे सब श्लोक आएंगे, पत्रम पुष्पम फलम तोयम, या फिर अनन्याश्चिंतयन्तो माम, हाँ, ये सब बहुत इस पे चर्चा होती है। तो ठीक है, प्रयास करते हैं इसको अगले सत्र में पूरा करने का, इस अध्याय को। यहाँ पे मैं रुकता हूँ, किसी को अगर कुछ सेवा है आगे बढ़िए आप, बाकी किसको प्रश्न है तो पूछ सकते हैं। श्रीमद् भगवद गीता की जय, Srila Prabhupada की जय।
जय जय।
यस, किसी का कोई प्रश्न है? जी, राधा राधानाथ प्रभु बोलिए,
हाँ प्रभु जी।
हाँ बोलिए, दूसरे प्रभु कुछ बोल रहे थे।
वामन प्रपन्न प्रभु बोलिए।
हाँ, ये स्वामीनारायण संप्रदाय क्या है प्रभु, समझ में नहीं आ रहा।
वो लोग प्रभु एक व्यक्ति थे घनश्याम पांडे जी करके, तो उन्होंने तो उन्होंने उनको कुछ प्रबोधन हुआ, भगवान की उन पे कुछ कृपा हो गई, तो उसकी वजह से उन्होंने संप्रदाय का, उस संप्रदाय का प्रस्थापन किया।
हाँ हाँ।
तो उसमें देखिए जो फिलॉसफी है वो ली गई है रामानुज संप्रदाय से, तत्वज्ञान रामानुज संप्रदाय से लिया है, और जो साधन है, प्रैक्टिस है, वो ली है पुष्टि मार्गियों से। ऐसे करके वो एक मिक्स वहां पर संप्रदाय जो है वो दिखाई पड़ता है। तो हालांकि वे तो भगवान राधा कृष्ण या लक्ष्मी नारायण, सीताराम आदि की आराधना करते हैं, लेकिन थोड़ा सा उसमें कभी-कभी जैसे कोई आ, मायावाद आदि की कुछ छटाएं भी दिखाई पड़ती। हाँ, ऐसे हम लोग उसको पूरा पब्लिक में आदि बात करते हुए ऐसे बताएंगे नहीं, लेकिन अगर आप थोड़ा गहनता से पढ़ोगे तो उसमें दिखेगा कि कई सारी चीजें ऐसी है जो कि एकदम शुद्ध वैष्णव संप्रदाय में स्वीकृत नहीं है। हाँ, तो हो सकता है कि वहां पर रामानंदी आदि संप्रदाय का प्रभाव हो, या फिर कहाँ से आया है वो पता नहीं है, लेकिन बहुत सारी बातें ऐसी भी होती है जैसे ब्रह्मलीन, हाँ, ब्रह्म में लीन हो जाना आदि वगैरह, जो कि हम लोग वैष्णव संप्रदाय में स्वीकार नहीं करते हम लोग उसको एक अंतिम गंतव्य करके ऐसे। तो हालाँकि वो संत थे, बड़े अच्छे संत आदि थे, लेकिन इस उसके विचार, उनका जो विचार आदि है उससे हमारे मतभेद है। हाँ, हम लोग पूरा स्वीकार नहीं करते उन विचारों को। और फिर बाद में तो ऐसे भी हो गया कि वो जो सहजानंद थे, घनश्याम पांडे जी, तो उनको उनको तो वो भगवान भी मानने लगे बाद में।
ओ हो हो।
हाँ, तो वही भगवान बन गए फिर। तो फिर उसके ऊपर वो कुछ शास्त्र प्रमाण भी देना देना चाहते हैं, देते हैं, लेकिन उसका बहुत कुछ ऑथेंटिसिटी उसकी ऐसे तो दिखाई नहीं पड़ी। तो इसलिए इनसे हमारे संबंध जो है, हम लोग व्यवहार संबंध भले ही सौहार्दपूर्ण रखे, लेकिन मतभेद है उसके फिलॉसफी के ऊपर हम लोग। वैसे तो फिलॉसफी है भी नहीं उनके पास ज्यादा देखा जाए तो, कई बार वो अ, अन्य संप्रदायों से कुछ लेके चीजें थोड़ी बहुत अ, बोलते हैं उसके ऊपर। ठीक है।
ओके प्रभु। नहीं, लोग पूछते हैं ऐसा, परसों मुझे एक ने सवाल पूछा, मैं कुछ जवाब नहीं पाया।
हाँ तो हम लोग, हाँ आप आप कह सकते हो कि हाँ ठीक है, सबसे सम्मान करते हैं हम लोग तो सभी प्रकार के लोगों का, तो उनका भी सम्मान करेंगे। लेकिन सेम है, वैष्णव ही है एकदम, ऐसी बात है नहीं, कुछ उसमें और भी चीजें हैं। और खास करके, यस, खास करके उनके संस्थापक को ही वो भगवान मानते हैं, इस चीज को थोड़ा स्वीकार करना कठिन है।
हम्म हम्म।
देखिए महाप्रभु को तो भगवान घोषित करने के लिए बहुत सारे शास्त्र प्रमाण हैं। हाँ, कई सारे प्रमाणों से वो सिद्ध किया जा सकता है। उस पर एक पूरी किताब है पूरी, चैतन्य महाप्रभु की भगवत्ता के प्रमाण। हाँ, गौड़ीय मठ द्वारा प्रकाशित है वो। कई कई प्रमाण दिए उसमें, सौ प्रमाण दिए हैं अलग अलग शास्त्रों से। लेकिन ऐसा वहाँ पर नहीं है अन्यत्र। तो कुछ कुछ संप्रदाय में ऐसे हो जाता है कि कुछ समय बाद संस्थापक को ही भगवान मानने लगते हैं वो, तो फिर वो परेशानी है ऐसा।
हम्म बराबर। बराबर। ठीक है प्रभु, धन्यवाद धन्यवाद।
हरि बोल। राधा राधानाथ प्रभु।
प्रभु जी, जो सपोज मान लो कि मीन्स जो आध्यात्मिक जगत है उसमें सपोज कुछ शांत रस के है, मीन्स कोई पेड़ के रूप में है, पक्षी के रूप में, एंड सपोज उनका उधर पतन हुआ भौतिक जगत में, एंड फिर से उन्होंने भगवान की साधना की, व्हाट एवर, सपोज वो ISKCON में ज्वाइन हुए, तो फिर से मीन्स वो साधना करके फिर वो शांत रूप को ही प्रकट होते हैं क्या दूसरे मीन्स ये वाक्य जो हमारे जो अन्य चार रस है उसको प्राप्त हो सकते हैं, ये एक था। एंड कल के इसके ऊपर और एक था क्वेरी कि वो जो हम जो और जो भगवान के पास जाते हैं मीन्स व्हाट एवर, तो वो फिर उनका रूप कैसा सीमित और असीमित, कल का जो था उसके ऊपर ही था मीन्स वो क्या, क्योंकि वहाँ आध्यात्मिक जगत है ना, तो कैसा रहता है।
आ, ये विषय पे प्रभु अलग से बात करेंगे, आप कभी अलग से पूछ लेना मुझे, ये गहन विषय है तो मुझे लगता है यहाँ के विषय वस्तु की सीमा के बाहर चला जाएगा वो। हाँ, क्योंकि बहुत लोगों ने, भक्तों ने कई सारी चीजें फंडामेंटल सुने नहीं होंगे, तो फिर उस पे हाँ कभी आप अलग से पूछ लेना ये विषय, यहाँ पर नहीं करूँगा मैं चर्चा इसके ऊपर।
ठीक है, ठीक है, चलिए।
यस,
धन्यवाद गुरु जी।
नो प्रॉब्लम। ठीक है, अन्य किसी का कोई प्रश्न नहीं है तो फिर रुकते हैं यहाँ पर। आप सबको गीता जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं। हाँ, हम लोग गीता पढ़ रहे हैं, गीता जयंती तो कल के दिन गीता, हाँ, गीता जी से आ, प्रार्थना कर सकते हैं कि हमें उनकी कृपा मिले, उनका, उनकी कृपा से हम लोग शास्त्र के इन तत्वों को समझ के हमारे जीवन में उतार पाए और लोगों को भी इसका ज्ञान जो है वो दे सके। हाँ, तो जैसे गीता का ज्ञान जो है वो अपने में इतना पर्याप्त है, हाँ, कि उससे समस्त तत्वों को पूरी तरह से प्रकाशित किया जा सकता है। हाँ, गीता सुगीता कर्तव्या हिमन्ये शास्त्र विस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुख पद्मात् विनिसृता। हाँ, शंकराचार्य जी ने भी कहा है कि गीता अगर कोई अच्छे से सीख ले, हाँ, तो फिर किमन्य शास्त्र विस्तर है, बहुत बाकी बहुत सारे शास्त्रों को पढ़ने की जरूरत भी नहीं, आपको समग्र तत्व विचार जो है, हाँ, पूरी तरह से स्पष्ट हो जाएगा। हम्म। या स्वयं पद्मनाभस्य मुख पद्मात् विनिसृत, जो कि स्वयं पद्मनाभ श्री कृष्ण के मुख से, मुख पद्म से बाहर आई है, हाँ, श्रीमद् भगवत गीता। ऐसे तो बहुत विशेष दिन है एक्चुअली। इस दिन हम लोग गीता का पाठ कर सकते हैं, गीता का वितरण कर सकते हैं, कुछ संकल्प भी कर सकते हैं। देखिए कि मैं हर दिन, हाँ, गीता के एक श्लोक को पढ़ूंगा, या हर हफ्ते में मैं गीता के दो श्लोकों को याद करूंगा। ऐसा कुछ संकल्प करना चाहिए। हाँ। भगवत गीता हमारे जीवन का एक अविभाज्य अंग बना सकते हैं उसको, कि हर दिन आप भले एक श्लोक पढ़ो गीता का रोज, या रिसाइट करो। जैसे हर दिन में आप 108 श्लोक है गीता के, अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं है याद तो कुछ संकल्प कर लीजिए, हर दिन आप 10 श्लोकों को पारायण करोगे। देखो आपको अगले गीता जयंती आने तक याद हो जाएंगे सारे श्लोक, 108 श्लोक याद हो जाएंगे या उससे भी ज्यादा। ऐसे तो कुछ संकल्प करना चाहिए ऐसे दिनों में विशेष करके, तो उससे फिर बहुत लाभ होता है और वैसी शक्ति भी प्राप्त होती है जिससे कि हम जीवन में कुछ विशेष रूप से उस शास्त्र की कृपा प्राप्त कर सके। ठीक है, श्रीमद् भगवद गीता की जय, Srila Prabhupada की जय। हरे कृष्ण।